Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audioverse. Unrivaled medicine god chapter 581 से 590। मिहिर को अभी पता चला कि इन तीन स्तरों में वास्तव में परफेक्ट क्लियर की बात नहीं थी, लेकिन पहले की उन तीन हथेलियों से तथाकथित पूर्ण समापन की वास्तव में कोई आवश्यकता नहीं थी। अभी अभी उन तीन नीला ड्रैगन को तितर बितर करते हुए उसने पहले ही अपनी सारी ताकत खर्च कर दी। यदि हठपूर्वक आखिरी सांस न रोकी होती तो वह बहुत पहले ही बेहोश हो गया होता। एक ओर अंतिम प्रहार तक टिके रहने में सक्षम होना उसकी शक्तिशाली इच्छा शक्ति से उपजा था। दूसरी ओर ऐसा इसलिए था क्योंकि उसके शरीर को पहले एक असली ड्रैगन के खून से सुधारा गया था। आप सचमुच एक प्रतिभाशाली व्यक्ति हैं। वास्तव में एक सच्चे ड्रैगन की ताकत को इतनी जल्दी समझ लेना और उसे झुलसा देने वाले सच्चे इरादे में मिला देना। सख्त सख्त लड़के, मैं तुम्हारे बारे में बहुत सोचता हूँ, काले कपड़े पहने व्यक्ति की प्रशंसा की। मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, दरअसल मैं खुद थोड़ा भ्रमित हूँ। जब मैं सीनियर की हथेली के बल से निपटने के लिए पूरी ताकत लगा दी तो मेरे शरीर में पनप रही असली ड्रैगन शक्ति वास्तव में उत्तेजित हो गई और वह धीरे धीरे मेरी मुट्ठी में प्रवेश करती गई। काले कपड़े पहने व्यक्ति ने थोड़ा सिर हिलाया और कहा, ऐसा लगता है कि आप एक प्राकृतिक मार्शल आर्टिस्ट हैं। आपकी भविष्य की उपलब्धियां उस साथी से ऊपर हो सकती हैं। जब मिहिर ने यह सुना तो वह विचलित हुए बिना नहीं रह सका। उसके पिछले जीवन से लेकर इस जीवन तक यह पहली बार था जब किसी ने उसे इस तरह का मूल्यांकन दिया। पिछले जन्म का मिहिर भी इसी तरह अनगिनत तारीफों के बीच बड़ा हुआ, लेकिन सभी ने उनकी मार्शल प्रतिभा पर ध्यान नहीं दिया, क्योंकि उनकी कीमिया प्रतिभा बहुत चमकदार थी, इतनी अधिक कि मार्शल पाथ में सभी ने उनकी प्रतिभा को नजरअंदाज कर दिया। इस जीवन काल तक मिहिर ने मार्शल पाथ पावर हाउस बनने का संकल्प लिया। जितना अधिक उसने मार्शल पथ में प्रयास किया, उतना ही अधिक उसे पता चला कि उसमें भी उतनी ही जबरदस्त क्षमता है। एज्योर डिपर फ्लोटिंग जीरो तलवार, दिल शांत पानी की तरह, हवा की अवधारणा, आग की अवधारणा, इन सभी चीजों को समझने और समझने के लिए मार्शल कलाकारों को अत्यधिक प्रयास करने की आवश्यकता थी। लेकिन ऐसा प्रतीत होता है कि उसने उन्हें समझने में अधिक समय खर्च नहीं किया। हालांकि इनमें से बहुत सारे संयोगों के कारण थे, किसी को यह स्वीकार करना होगा कि उनकी प्रतिभा ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई। प्रतिभा के बिना भले ही भाग्यशाली अवसर आए, कोई केवल खजाने के पहाड़ में प्रवेश कर सकता है और खाली हाथ लौट सकता है। चूंकि आपके पास कुछ समझ है तो अपनी श्वास को नियंत्रित करें और अपने लाभ को यहीं थोड़ी देर पहले पचा लें। आठवें स्तर पर मैं केवल दो हथेलियां खोलूंगा। आपको अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करना होगा। बात खत्म हुई। काले कपड़े वाला व्यक्ति गायब हो गया। हो, अंततः आठवें स्तर में प्रवेश करने जा रहा हूं। मिहिर ने गहरी सांस ली और मन ही मन बुदबुदाया। मिहिर ने अपने लिए जो सबसे निचला लक्ष्य निर्धारित किया वह सातवां स्तर था। सिवाय इसके कि उन्हें यह उम्मीद नहीं थी कि इस विशाल स्वर्ग पगोडा में उन्हें जो लाभ मिला है वह उनकी अपनी कल्पनाओं से कहीं अधिक है।
अब उसकी ताकत तेजी से बढ़ी। उनमें आठवें स्तर को चुनौती देने की पूरी योग्यता थी। मिहिर को कुछ हद तक संदेह भी था कि क्या यह पहले से ही विशाल स्वर्ग पगोडा के मालिक द्वारा स्थापित किया गया था और वह वर्तमान में विशाल स्वर्ग पगोडा के मालिक द्वारा योजनाबद्ध मार्ग के अनुसार अब तक कदम दर कदम चल रहा था। अन्यथा एक साधारण प्रतिभा के लिए इस कदम तक चलना असंभव था। मिहिर को लग रहा था कि यह प्रतिभाओं को निखारने का एक व्यवस्थित प्रशिक्षण है। साहस और अंतर्दृष्टि, समझने की क्षमता और ताकत। कोई भी गायब नहीं हो सकता। काले कपड़े पहने उस व्यक्ति मिहिर ने जिस व्यक्ति का उल्लेख किया था, उसे लगा कि वह इस विशाल स्वर्ग पगोडा का मालिक हो सकता है। यह व्यक्ति सचमुच एक रहस्यमय अस्तित्व था। मिहिर को लगा कि यह विशाल स्वर्ग पगोडा का मालिक दस महान दिव्य राजाओं की तुलना में कहीं अधिक मजबूत हो सकता है। क्या वह एक देवता क्षेत्र का अस्तित्व हो सकता है? लेकिन अभी इस दुनिया में यह संभवतः देवता क्षेत्र की शक्तियों को कैसे जन्म दे सकता है? विशाल स्वर्ग पगोडा कुछ ऐसा था जो केवल इन दस हजार वर्षों में ही प्रकट हुआ था। क्या ऐसा हो सकता है कि इन दस हजार वर्षों के भीतर वास्तव में देवता क्षेत्र की शक्तियां पैदा हुई? यदि विशाल स्वर्ग पगोडा का मालिक वास्तव में एक देवता क्षेत्र का पावर हाउस था तो वह कहाँ गया? देवता क्षेत्र के बिजली घरों का जीवनकाल लंबा था। दस हजार वर्षों तक जीवित रहना कोई समस्या ही नहीं थी। मिहिर को लगा कि उसके दिल में पहेलियां बढ़ती जा रही हैं। ओह, कौन परवाह करता है? देवता क्षेत्र प्राप्त करना चाहता हूं, मुझे सबसे पहले जी कैंगलान को मारना होगा। मिहिर ने इस गंदी बात को अपने दिमाग से निकाल दिया और सार ऊर्जा को पुनः प्राप्त करने के लिए ध्यान करना शुरू कर दिया। आधे दिन के बाद मिहिर ने दोनों आंखें खोली। उसका शरीर पहले ही अपनी इष्टतम स्थिति में आ चुका है। हे हे, अगर लू लिनफेंग को वह पुरानी बात पता है कि मैंने इसे सातवें स्तर से आगे बढ़ाया है, तो कौन जानता है कि उसकी अभिव्यक्ति क्या होगी। मिहिर को अचानक लू लिनफेंग की याद आई और वह इसे मजाकिया लगने से नहीं रोक सका। ऐसा लगता है कि लू लिनफेंग को विशाल स्वर्ग स्टेल में संरचना पथ को समझना चाहिए था। इस तरह उनकी आज की उपलब्धियां रहीं। लेकिन इस बूढ़े गुंडे की प्रतिभा भी वाकई हैरान करने वाली थी। वास्तव में दस महान दिव्य राजाओं को प्राप्त करने के लिए फॉर्मेशन पथ पर भरोसा करने में सक्षम होना। हालांकि मिहिर को पता था कि यह विशाल स्वर्ग रहस्यवादी क्षेत्र केवल लू लिनफेंग के लिए एक खिड़की खोलता है। उनका वास्तविक उत्थान विशाल स्वर्ग रहस्यवादी क्षेत्र से बाहर निकलने के बाद ही हुआ था। स्नैप। विशाल स्वर्ग पगोडा के बाहर क्यूई हाई का हाथ कांप रहा था। उसने अमर स्मरण जेड ब्रू से भरे दक्षिणी चंदन के कप को टुकड़ों में कुचल दिया। उनकी इस हरकत से किन यान और अन्य लोग जो इस समय बंद एकांत में थे चौंक गए। पुराना है, क्या गलत है? क्यूई हाई ने गहरी सांस ली और कहा, आप लोग स्वयं देखें। चारों लोग स्तब्ध रह गए और प्रकाश स्क्रीन की ओर देखने के लिए क्यूई हाई की नजरों का अनुसरण किया। बस इतना देखना था कि आठवीं लेवल में मिहिर का नाम पहले ही आ गया था। हिस। चारों लोगों ने ठंडी सांस ली। आठवां स्तर, यह किस प्रकार की अवधारणा थी? मिहिर पहले से ही इस दस हजार वर्षों में नंबर एक व्यक्ति ली फैंटियन के साथ बराबरी पर हैं।
अब क्या आप लोगों के पास अभी भी उसका अनुसरण करने के बारे में कोई राय है? क्यूई हाई ने इत्मीनान से पूछा। चारों लोग एक दूसरे से नजरें मिलाने से खुद को नहीं रोक सके और उन्होंने एक ही समय में अपना सिर हिलाया। अब भी वहां क्या बकवास राय थी। चाहे वे चारों कितने भी प्रतिभाशाली क्यों न हो, इस स्तर तक पहुंचना भी असंभव था। मेहर की तुलना में वे उज्ज्वल चंद्रमा की तुलना में जुगनू के समान थे, बहुत बड़ी असमानता। तुम सब ठीक से खेती करो, उसका अनुसरण करने की योग्यता भी मत खोना, क्यूई हाई ने लंबी सांस लेते हुए कहा। आठवें लेवल में मेहर और काले कपड़े पहने व्यक्ति ने दूर से एक दूसरे का सामना किया। तैयार? इस बार मैं केवल दो हथेलियां खोलूंगा और मैं अभी भी आपके जैसा ही दायरा बनाए रखूंगा, काले कपड़े पहने व्यक्ति ने कहा। मिहिर ने कहा, सीनियर, आपकी यह हथेली तकनीक असली ड्रैगन ताकत के साथ भी प्रकट होती है। हालांकि मुझे सर्वोच्च सच्चे इरादे का एहसास नहीं हुआ, लेकिन शक्ति सर्वोच्च सच्चे इरादों से थोड़ी भी कमतर नहीं है। मुझे आश्चर्य है क्योंकि काले कपड़े पहने व्यक्ति ने कहा, इसमें अजीब बात क्या है? सच्चे ड्रैगन की ताकत सबसे पहले पांच तत्वों से बच जाती है। चार महान दिव्य जानवर जिस पर भरोसा करते थे वह उनकी रक्त संबंधी शक्ति से आया था और उनकी वंशावली में स्वर्ग और पृथ्वी का महान दांव अपने आप में समाहित है। यह वह नहीं है जिसकी मनुष्य तुलना कर सकते हैं। शक्ति के संदर्भ में यह स्वाभाविक रूप से सर्वोच्च सच्चे इरादों से बदतर नहीं है। आपने अब सच्चे ड्रैगन के रक्त को परिष्कृत कर लिया है और एक सच्चे ड्रैगन की शक्ति आपके शरीर में भी समाहित है। आपको रक्तरेखा शक्ति की ताकत का अनुभव करने में सक्षम होना चाहिए। मिहिर ने सिर हिलाया और तुरंत समझ गया। दिव्य जानवर सभी स्वर्ग के पसंदीदा बच्चे थे। वे अपनी शक्ति के साथ पैदा हुए थे, विशेषकर चार महान दिव्य जानवरों के साथ। उनकी ताकत कई मानव देवता क्षेत्र के बिजली घरों की तुलना में और भी अधिक मजबूत थी। इसके अलावा मिहिर को पता था कि चार महान दिव्य जानवरों के दिव्य जानवरों के स्तर को वस्तुतः विकसित करने की आवश्यकता नहीं है। जब तक वे वयस्क दिव्य जानवर बनने के लिए परिपक्व हो गए, वे दिव्य मार्ग प्राप्त कर सकते थे। आरंभ से अंत तक की पूरी प्रक्रिया अविश्वसनीय रूप से स्वर्ग विरोधी थी। इसलिए दिव्य जानवर सभी बेहद घमंडी जातियां थे। यहां तक कि रक्तसार की एक बूंद में भी एक असाधारण अत्याचारी इच्छाशक्ति समाहित थी। मैं समझ गया। वरिष्ठ अपनी चाल चलें, मिहिर ने शांत स्वर में कहा। काले कपड़े वाला व्यक्ति भी लंबा चौड़ा नहीं था। इस बार उसने दोनों हाथ एक साथ रख दिए। तुरंत ड्रैगन की दहाड़ की एक श्रृंखला के साथ एक तेज हवा चलने लगी। हथेली तकनीक के इस सेट का नाम coiling dragon heaven devastating palm है। उन्नत स्तर का प्रशिक्षण बलपूर्वक आकाश को चकनाचूर कर सकता है। आपको इसे अच्छी तरह से प्राप्त करना होगा। दो नीला ड्रैगन। सिवाय इसके कि इस बार दोनों एज्योर ड्रैगन पहले के तीन की तुलना में अधिक मजबूत दिखाई दिए। बहुत स्पष्ट रूप से अंदर मौजूद असली ड्रैगन ताकत पहले से कहीं अधिक मजबूत थी। इन दो नीले ड्रैगन का सामना करते हुए मेहर को वास्तव में अपनी खोपड़ी में झुनझुनी महसूस हुई। ज्वाला आंदोलन सच्चा ड्रैगन नरसंहार। मेहर की दोहरी मुट्ठियां समुद्र की ओर बढ़ रहे बाढ़ के ड्रैगन की तरह थीं। दो लाल ड्रैगन भी दहाड़ते हुए बाहर आए। यह flame movement true dragon carnage बिल्कुल अंतिम हमला था जिसे मेहर ने सातवें स्तर में समझा था। इस हमले ने मेहर के शरीर में असली ड्रैगन ताकत को समाहित कर दिया, जिससे मेहर की फ्लेम मूवमेंट नरसंहार की शक्ति कई गुना बढ़ गई। यह एकत्रित सार के संघनित रूप के स्तर तक पहुंच चुका है।
वस्तुतः तुरंत ही दो नीला ड्रैगन और दो लाल ड्रैगन इसी तरह एक साथ टकरा गए। गड़गड़ाहट। ऐसा प्रतीत होता है कि टक्कर के बाद आए झटकों ने पूरे क्षेत्र को थर्रा दिया। इस सदमे की लहर के नीचे काले कपड़े वाला व्यक्ति पहाड़ की तरह दृढ़ था। लेकिन मिहिर को बहुत दूर धकेल दिया गया, इससे पहले कि वह मुश्किल से खुद को स्थिर कर पाता। इस अवसर का लाभ उठाते हुए मिहिर ने सार ऊर्जा को पुनः प्राप्त करने के लिए अपनी पूरी ताकत से spirit bristle nine yang divine art की परिक्रमा की। वह जानता था कि उसका flame movement true dragon carnage काले कपड़े वाले व्यक्ति से बिल्कुल मेल नहीं खाता था। उसे अपनी ताकत बहाल करने के लिए हर संभव अवसर का लाभ उठाना था ताकि अनुवर्ती संघर्ष का जवाब दिया जा सके। इस कदम के साथ मिहिर की वर्तमान सार ऊर्जा परिमाण के साथ flame movement true dragon carnage तत्काल हत्या लेटेस्टेज सोलसी विशेषज्ञों के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं था। लेकिन काले कपड़े पहने व्यक्ति के सामने वह एक भी झटका झेलने में बहुत कमज़ोर लग रही थी। दो लाल ड्रैगन केवल समय की कई सांसों के लिए अवरुद्ध हुए और उन दो नीला ड्रैगन द्वारा टुकड़े टुकड़े कर दिए गए। उन दो नीला ड्रैगन की शेष गति कम नहीं हुई थी, मिहिर की ओर तेज़ी से बढ़ रहे थे। हज़ारों बहती पंखुड़ियाँ। विस्फोट। थोड़ी सी भी झिझक के बिना मिहिर ने पहले ही हमलों की दूसरी लहर की तैयारी पूरी कर ली। शुरू से ही मिहिर ने कभी भी काले कपड़े पहने व्यक्ति की दोनों हथेलियों को पार करने में सक्षम होने की योजना नहीं बनाई थी। सातवें स्तर में उसने पहले से ही इस coiling dragon heaven devastating palm की ताकत का अनुभव कर लिया था। और इस आठवें स्तर पर वह केवल दो हथेलियाँ खोलेगा। कठिनाई अवश्य बढ़ेगी। अन्यथा ऐसी प्रतिभा वाला ली फैंटियन इस आठवें स्तर में कैसे हार सकता था? यह flame movement true dragon carnage पहले से ही उनके सबसे मज़बूत तुरुप के पत्तों में से एक था। लेकिन यह अभी भी थोड़ी देर के लिए दो नीला ड्रैगन का विरोध नहीं कर सका। चूँकि हमले का सामना हमले से करना इन दो नीला ड्रैगन को कुछ नहीं कर सकता था तो वह केवल बचाव ही कर सकता था। हज़ारों बहती पंखुड़ियों की आक्रामक शक्ति मज़बूत नहीं थी। लेकिन बचाव के लिए प्रयोग करना एक उत्कृष्ट कदम था। मिहिर के आठवें स्तर के समुद्री परिवर्तन को तोड़ने के बाद उसकी सार ऊर्जा समुद्र पहले से ही बहुत ही अतिरंजित 400 फीट तक पहुँच गई थी। जबकि औसत आठवें स्तर का समुद्री परिवर्तन भी अधिकतम 150 फीट सार ऊर्जा समुद्र के आसपास ही था। उनकी वर्तमान सार ऊर्जा की मोटाई सामान्य मार्शल कलाकारों की तुलना में पहले से ही लगभग तीन गुना थी। जबकि अधिकांश सामान्य सोल सागर विशेषज्ञों के लिए उनके सार ऊर्जा समुद्र की परिधि 1000 फीट थी, मिहिर से केवल दोगुने से अधिक। किसी को यह जानना होगा कि जब सी ट्रांसफॉर्मेशन रियलम के मार्शल कलाकार सोलसी में घुसेंगे तो उनकी सार ऊर्जा समुद्र में दस गुना तक बर्फबारी होगी। मिहिर के सोल सागर तक पहुँचने तक प्रतीक्षा करें। उसके सार ऊर्जा समुद्र का क्षेत्र कितनी भयावह सीमा तक विस्तारित होगा। मिहिर की वर्तमान ताकत के साथ हज़ारों बहती पंखुड़ियों को निष्पादित करना शक्ति और हमले का क्षेत्र वह सब नहीं था जिसकी तुलना पहले से की जा सकती थी। करोड़ों की गिनती में उड़ती हुई पंखुड़ियाँ दो नीला ड्रैगन की ओर दौड़ी। वे नीले ड्रैगन के शरीर से जुड़े रहे और लगातार हल्के विस्फोट करते रहे। अगर यह कोई सामान्य हमला होता तो मिहिर की इस हरकत से वह कब का पूरी तरह से धराशायी हो चुका होता और उसके सामने आ ही नहीं पाता। लेकिन ये दो नीला ड्रैगन बहुत मज़बूत थे। उन्होंने मिहिर के दो लाल ड्रैगन को आसानी से हरा दिया। ये पंखुड़ियाँ उन्हें कैसे रोक सकती थीं? हालाँकि थाउज़ेंड फ्लोइंग पेटल्स वह मार्शल तकनीक थी जिसमें मिहिर सबसे अधिक कुशल था। इसकी शक्तिशाली घर्षण क्षमताओं ने अभी भी एक बड़ी भूमिका निभाई है। कश कश कश। पंखुड़ियाँ फूटने की आवाज़ें बिना रुके हवा से प्रसारित होती रहती हैं।
दो नीला ड्रैगन की गति अचानक कम हो गई और सुस्त हो गई। वे अनगिनत उड़ती पंखुड़ियां एक दलदल की तरह थीं, जिससे दो नीले ड्रैगन गहरे और गहरे डूब गए। जब काले कपड़े पहने व्यक्ति ने यह दृश्य देखा तो वह मुस्कुराते हुए कहने से खुद को नहीं रोक सका, यह लड़का, इसके साधन वास्तव में अटूट हैं। इतना छोटा और उसने वास्तव में इस हद तक एक सर्वोच्च सच्चे इरादे को समझ लिया। सचमुच उल्लेखनीय। यदि यह पूर्णतः सर्वोच्च सच्चा इरादा होता तो केवल इन दो हथेलियों पर निर्भर रहना वास्तव में उसके विरुद्ध कुछ भी करने में सक्षम नहीं होता। लेकिन अगर यह सिर्फ इसी स्तर का है तो यह अभी भी अपर्याप्त है। वास्तव में उन दो नीला ड्रैगन को हजारों बहती पंखुड़ियों द्वारा विस्फोटित नहीं किया गया था। जल्द ही वे बाधाओं की परत दर परत तोड़ते हुए मिहिर पर आक्रमण करने लगे। मिहिर की अभिव्यक्ति इरादे में बदल गई और उसने जुआनिंग तलवार निकाल ली। असंख्य वर्षा तलवार ब्लेड का प्रारंभिक रुख प्रदर्शित किया गया था। असंख्य वर्षा तलवार ब्लेड। हजारों बहती पंखुड़ियां असंख्य वर्षा तलवार ब्लेड की कास्टिंग के लिए समय की तलाश में थीं। यह मिहिर का अंतिम तुरुप का इक्का भी था। इस बार मिहिर पीछे नहीं हटे, बल्कि अपने शरीर में बची हुई सारी सार ऊर्जा को एक ही बार में असंख्य रेन स्वॉर्ड ब्लेड्स में डाल दिया। दो नीला ड्रैगन बड़ी मात्रा में पंखुड़ियों में लिपटे हुए थे और मिहिर के लिए दौड़े। टकराना, टकराना, टकराना। पुहवार्क। मिहिर का शरीर टूटी हुई डोर वाली पतंग की तरह उड़ रहा था और वे दो नीले ड्रैगन भी अंततः हवा में विलीन हो गए। इस प्रहार के तहत आखिरकार मिहिर घायल हो गया, लेकिन अपने संघर्ष के तहत वह अंततः फिर भी खड़ा हुआ। मिहिर के अंतर्मन पर जबरदस्त प्रभाव पड़ा। फिलहाल जो घाव लगे हैं वो हल्के नहीं हैं। काले कपड़े पहने व्यक्ति ने शांति से कहा, आपने वास्तव में मुझे निराश नहीं किया। मुझे लगता है आपको इसका अनुमान लगाना चाहिए था। इस नौवें स्तर पर मैं केवल एक हथेली को खोलूंगा, जो coiling dragon heaven devastating palm की अंतिम हथेली भी है। विशाल स्वर्ग पगोडा आपके घावों का इलाज करेगा। यहाँ बंद एकांत में रहने के लिए आपके पास दस दिन का समय है। शायद आपको कुछ लाभ होगा। दस दिनों के बाद आप इस दस हजार वर्षों में नौवें स्तर को पार करने वाले पहले प्रतिभाशाली बन सकते हैं या नहीं, यह आप पर निर्भर करेगा। इस वाक्य को छोड़कर वह काले कपड़े वाला व्यक्ति बिना सिर पीछे किए चला गया। ठीक इसी समय हवा से प्रकाश की एक किरण गिरी, जिसने मिहिर को अंदर से घेर लिया। इस प्रकाश किरण में वास्तव में चोटों को ठीक करने का प्रभाव था। मिहिर ने अव्यवस्थित भावनाओं को त्याग दिया और अपनी पूरी ताकत से चोटों से उबरते हुए अपने पैरों को क्रॉस करके ध्यान किया। एक घंटे से भी कम समय में मिहिर की चोटें ठीक हो गईं। काले कपड़े पहने व्यक्ति ने कहा कि मुझे दस दिन का समय दिया गया है, लेकिन इस इलाज में केवल एक घंटे का समय लगता है। इन दस दिनों में उन्होंने मुझे एकांतवास में प्रवेश कराया। दस दिन के समय में किस प्रकार का लाभ हो सकता है? लेकिन चूंकि उसने ऐसा कहा है तो इसे बकवास नहीं कहना चाहिए, है ना? इस आठवें स्तर पर मैंने वस्तुतः पहले ही अपनी सारी शक्ति का उपयोग कर लिया है। अपनी वर्तमान ताकत के साथ भले ही मैं अनाम ऊर्जा का उपयोग करूं, नौवें स्तर से गुजरना भी असंभव है।
एक बार जब उनकी चोटें ठीक हो गईं, तो मिहिर ने विचार विमर्श करना शुरू कर दिया। काले कपड़े पहने उस व्यक्ति ने जो शब्द कहे उनका बहुत गहरा अर्थ लग रहा था। दस दिन का समय बहुत कम था। यह कहना कि किसी की ताकत आश्चर्यजनक प्रगति कर सकती है, वह आसानी से पूरा नहीं किया जा सकता। लेकिन मिहिर की वर्तमान ताकत के साथ वह संभवतः नौवें स्तर को पार करने में असमर्थ था। कुंडलित ड्रैगन स्वर्ग विनाशकारी पाम की अंतिम हथेली। यह सोचकर ही मिहिर को डर लगने लगा। जब तक उसकी मौजूदा ताकत सोलसी तक नहीं पहुँच जाती, अन्यथा इस तथाकथित परम हथेली से लड़ने का कोई रास्ता नहीं था। लेकिन भले ही मिहिर सोलसी दायरे में घुस गया हो, यह काले कपड़े वाला व्यक्ति निश्चित रूप से सोलसी दायरे के साथ इस चाल को अंजाम देगा। नतीजा अब भी वही था। स्पष्ट रूप से कहें तो इस विशाल स्वर्ग पगोडा के संरक्षक ने चुनौती देने वालों की प्रतिभा और ताकत का परीक्षण करने के लिए अपनी सीमा को हमेशा चुनौती देने वालों के समान ही दबाया था। इस चीज को विकसित करना प्रतिभाशाली लोगों के लिए बहुत आसान था। कोई चुनौती ही नहीं थी। लेकिन अवधारणाओं की समझ अलग थी। इसे एक चरण में हासिल करने का कोई तरीका नहीं था। दस दिन का समय यह किस लिए उपयोग करने के लिए पर्याप्त है, मिहिर अनजाने में ही सोचने लगा। कहा जा सकता है कि आठवें स्तर की कठिनाई पहले ही मिहिर की सीमा तक पहुँच चुकी है। एक अंश अधिक मजबूत और मिहिर संभवतः इसे सहन करने में असमर्थ होगा। लेकिन इस नौवें स्तर की कठिनाई संभवतः आठवें स्तर की तुलना में थोड़ी सी भी कठिन नहीं थी। अवधारणाओं में मिहिर की उपलब्धियों के बावजूद वह भी इसे पास करने में असमर्थ था। क्या ऐसा हो सकता है कि अभी भी लोग इसे पारित करने में सक्षम थे? सबसे अधिक संभावना है जब तक कि दिव्य राजा शक्तियां विशाल स्वर्ग पगोडा में प्रवेश करने के लिए उनकी खेती को दबा नहीं रही थीं, क्या इसे साफ करने की संभावना हो सकती है, है ना? ऐसे स्तर का डिजाइन बनाना जिसे साफ करना असंभव था, विशाल स्वर्ग पगोडा का मालिक आखिर क्या सोच रहा था? हालाँकि यह प्रतिभा और ताकत का परीक्षण करने के लिए था, प्रतिभाओं की सीमा को पार करने का कोई मतलब नहीं होगा, है ना? मिहिर घाटे में रहने से नहीं रह सका। उसने अपने सारे तुरुप के पत्ते खंगाल डाले और पाया कि उसे आगे निकलने की कोई उम्मीद नहीं दिख रही थी। यह काले कपड़े वाला व्यक्ति मुझे यहाँ एकांत में क्या समझाना चाहता है? यह हो सकता है। मिहिर को अचानक एक प्रेरणा मिली और जैसे उसने कुछ सोचा हो। काले कपड़े पहने व्यक्ति ने कहा कि coiling dragon heaven distorting palm ने जो इस्तेमाल किया वह एक सच्चे ड्रैगन की ताकत थी और एक सच्चे ड्रैगन की शक्ति का अस्तित्व सर्वोच्च सच्चे इरादे के समान स्तर पर था। सर्वोच्च सच्चे इरादों के लिए मार्शल कलाकारों को जाने और समझने की आवश्यकता होती है, जबकि सच्चे ड्रैगन की ताकत को केवल शक्तिशाली रक्तरेखा शक्ति की आवश्यकता होती है। मिहिर ने एक सच्चे अजगर के खून को परिष्कृत किया जो पहले से ही दिव्य जानवर के स्तर तक विकसित होने वाला था। रक्तरेखा शक्ति पहले से ही बहुत मजबूत थी। यदि उसने coiling dragon heaven distorting palm से निपटने के लिए एक सच्चे ड्रैगन की ताकत का इस्तेमाल किया। काले कपड़े पहने व्यक्ति ने यहां तक कहा कि जब coiling dragon heaven distorting palm को अत्यधिक उच्च स्तर पर प्रशिक्षित किया गया था तो यह व्यावहारिक रूप से बल के साथ आकाश को चकनाचूर कर सकता था। सत्ता का पराक्रम देखने को मिला। यदि उन्होंने इस मार्शल तकनीक को सफलतापूर्वक विकसित किया। यह सोचकर ही मिहिर काफी उत्साहित था। काले कपड़े पहने व्यक्ति उसे जो समझना चाहता था वह निश्चित रूप से कुंडलित ड्रैगन स्वर्ग विनाशकारी पाम था। इसके बीच की कड़ियों को समझकर मिहिर शांत हो गया। वह कुंडलित ड्रैगन स्वर्ग विनाशकारी पाम को समझना इतना आसान कैसे हो सकता है?
दस दिन का समय। यह काले कपड़े वाला व्यक्ति भी मेरे बारे में कुछ ज्यादा ही सोच रहा है, मिहिर ने कड़वी मुस्कान के साथ कहा। कुंडलित ड्रैगन स्वर्ग विनाशकारी पाम। काले कपड़े पहने उस शख्स ने कुल मिलाकर दो बार इसका इस्तेमाल किया। मिहिर इस मार्शल तकनीक को समझने के लिए अपनी धारणा पर भरोसा करना चाहते थे। कठिनाई की डिग्री बहुत अधिक थी। यह मिशन पूरा करना बिल्कुल असंभव था। लेकिन मिहिर का इरादा हार मानने का नहीं था। वह बहुत तेजी से ध्यान केंद्रित करने लगा और काले कपड़े पहने व्यक्ति की हर गतिविधि को ध्यान से याद करने लगा। मिहिर ने काले कपड़े पहने व्यक्ति की हरकतों की नकल करना शुरू कर दिया और coiling dragon heaven devastating palm को अंजाम दिया। गड़गड़ाहट, बहुत कमजोर आक्रमण, जरा भी खतरे के बिना। मिहिर को यह भी संदेह था कि उसकी पहले की यह हथेली सी ट्रांसफॉर्मेशन रियलम मार्शल आर्टिस्ट को मार सकती है या नहीं। निसंदेह यह तो केवल शुरुआत थी। यह मार्शल तकनीक बहुत शक्तिशाली थी। जाहिर तौर पर इसे समझना इतना आसान नहीं था। एक हथेली, दो हथेलियां, तीन हथेलियां। एक झटके में मिहिर ने दस हथेलियां खोल दी, लेकिन कोई प्रगति नहीं हुई। उसने असली ड्रैगन की ताकत को खत्म करते हुए काले कपड़े पहने व्यक्ति की हरकतों की नकल करने का प्रयास किया, लेकिन उन्हें पता चला कि इसे पूरा करना बहुत कठिन था। भले ही मिहिर के शरीर के अंदर एक असली अजगर की ताकत थी, लेकिन इसका उपयोग करना बहुत कठिन था। Flame movement true dragon carnage के साथ भी असली ड्रैगन की ताकत जो वह जुटा सका वह बहुत ही कम थी। इस कदम की ताकत मुख्य रूप से अभी भी झुलसाने वाले सच्चे इरादे पर निर्भर थी। सच्चे ड्रैगन की ताकत का कार्य केवल कढ़ाई में फूल जोड़ना था, और मिहिर के लिए असली ड्रैगन की ताकत जुटाने के लिए coiling dragon heaven devastating palm का उपयोग करना बहुत चुनौतीपूर्ण था। सबसे पहले वह सच्चे ड्रैगन की ताकत के अनुप्रयोग पद्धति की तह तक नहीं पहुंच पाया। दूसरे, वह सार ऊर्जा का उपयोग करने का आदी था। उसकी आदत को तुरंत समायोजित करना बहुत कठिन था। विषम, मेरे पास अभी भी एक सच्चे ड्रैगन की ताकत जुटाने का कोई तरीका नहीं है। यह कैसे किया जा सकता है? मिहिर थोड़ा रुककर सोचने लगा और एक बार फिर हथेली खोल दी, लेकिन वह अभी तक एहसास नहीं पा सका। सच्चे ड्रैगन की ताकत का मिहिर प्रयोग कोरे कागज के टुकड़े की तरह था, यहां तक कि मूल बातें भी नहीं जानता था। लगातार कोशिशों के बीच काले कपड़े पहने उस व्यक्ति ने मिहिर की ओर देखा और आह भरने से खुद को नहीं रोक सका और बोला, तुमने इस आदमी ने वास्तव में ऐसा विकृत दौर रचा है। लोग इसे कैसे साफ करेंगे? सच्चे ड्रैगन की ताकत एक अत्यंत शक्तिशाली रक्तरेखा शक्ति है। यहां तक कि ड्रैगन जाति को भी वास्तव में रक्तरेखा शक्ति के अनुप्रयोग पद्धति को समझने के लिए जबरदस्त प्रयास करना पड़ता है। एक युवा जिसने अभी अभी एक सच्चे ड्रैगन की ताकत को परिष्कृत किया है, वह इसे कैसे समझ सकता है? मैं सचमुच किसी और के बारे में नहीं सोच सकता जो मिहिर के असफल होने के बाद इस विकृत नौवें स्तर को पार कर सके। पता चला कि यह नौवें स्तर का राउंड वास्ट हेवन पगोडा के मालिक द्वारा स्थापित किया गया था। काले कपड़े पहने व्यक्ति का आशय सुनकर स्पष्टत उसे स्वयं भी इस नौवें स्तर की सेटिंग समझ में नहीं आई। इतना चुनौतीपूर्ण दौर, यहां तक कि इससे अधिक प्रतिभाशाली मार्शल आर्टिस्ट भी संभवतः इसे पास नहीं कर सके, है ना? सर्वोच्च सच्चे इरादे को समझने के बारे में बात करने के लिए कंकाल की आयु प्रतिबंध ने निर्धारित किया कि मार्शल कलाकारों की अवधारणाओं और खेती के लिए यह असंभव था जो बहुत ऊंचे स्तर पर प्रवेश करते हैं।
इतने सालों तक मिहिर की अवधारणाएं सबसे अजीब अवधारणाओं में से एक थीं, लेकिन उनके मौजूदा स्तर के साथ नौवें स्तर को भी पार करना असंभव था। एक सच्चे ड्रैगन की ताकत को समझने के बारे में बात करने के लिए एक युवा जिसने अभी अभी ड्रैगन रक्त को परिष्कृत किया है, वह इतने कम समय में सफलतापूर्वक कैसे समझ सकता है? नौवें स्तर को पार करने के लिए व्यक्ति को शक्ति के साथ शक्तिशाली से मुकाबला करना होगा। ड्रैगन रक्त को परिष्कृत करने के बाद यह एक सच्चे ड्रैगन की ताकत का दूसरे सच्चे ड्रैगन की ताकत से मुकाबला करना था, अन्यथा जीत की कोई संभावना ही नहीं थी। जब तक मिहिर पूरी तरह से सर्वोच्च सच्चे इरादे पर काबू नहीं पा लेता, अन्यथा वह केवल coiling dragon heaven devastating palm का पराजित प्रतिद्वंद्वी हो सकता है। लेकिन मिहिर के लिए सच्चे ड्रैगन की ताकत पूरी तरह से विदेशी थी और एक सच्चे ड्रैगन की ताकत को समझना केवल पहला कदम था। अंतिम हथेली को सहन करने की योग्यता प्राप्त करने से पहले उसे अभी भी coiling dragon heaven devastating palm को निष्पादित करने में सक्षम होना था। देखते ही देखते तीन दिन बीत गए। मिहिर ने लंबे समय से coiling dragon heaven devastating palm को सीधे समझना छोड़ दिया था। वह असली ड्रैगन ताकत जुटाने के तरीकों के बारे में सोच रहा था और अभी सच्चे ड्रैगन की ताकत जुटाने का एकमात्र तरीका flame movement through dragon carnage को नियोजित करना था। इन तीन दिनों में वह लगातार flame movement through dragon carnage का उपयोग कर रहा था, सच्चे ड्रैगन की ताकत के अनुप्रयोग विधि को लगातार समझ रहा था। धीरे धीरे मिहिर को इसमें थोड़ी महारत हासिल हो गई। जब उन्होंने flame movement through dragon carnage को अंजाम दिया तो यह पूरी तरह से सच्चे ड्रैगन की ताकत के एक अंश को फ्लेम मूवमेंट कार्नेज में मिलाने की एक तरह की वृत्ति पर निर्भर था। हालांकि वह केवल यह जानता था कि कैसे, लेकिन यह नहीं कि क्यों। लेकिन अब उसे वह कारण खोजना होगा कि वह एक सच्चे ड्रैगन की ताकत का उपयोग क्यों कर सका। इन तीन दिनों में वह इसी कारण की खोज में लगा रहा। मिहिर ने flame movement through dragon carnage का बार बार उपयोग किया और अंततः उसे एक छोटा सा कारण मिल गया। उन्होंने पाया कि वह एक सच्चे ड्रैगन की ताकत को इसलिए जुटा सके क्योंकि जब उन्होंने फ्लेम मूवमेंट कार्नेज का इस्तेमाल किया तो उनके शरीर के आयाम और असली ड्रैगन की ताकत के आयाम ने सिंक्रनाइजेशन हासिल कर लिया। तभी उसे महसूस हुआ कि वास्तविक ड्रैगन शक्ति का एक अंश उसकी शिरोबिंदु के अंदर प्रवेश कर रहा है और मार्शल तकनीक के साथ मुक्त हो गया है। मिहिर को अचानक एक समस्या का पता चला। वह यह कि वह अब भी अपने आप को हमेशा एक इंसान के रूप में ही मानता था, इसलिए उसके शरीर के भीतर असली ड्रैगन ताकत ने इसे बिल्कुल भी नहीं खरीदा। कहने का मतलब यह भी था कि एक सच्चे ड्रैगन की ताकत हासिल करने के लिए सबसे पहले व्यक्ति को खुद को एक ड्रैगन में बदलना होगा, न कि एक व्यक्ति में। ड्रैगन रेज मार्शल तकनीक शुरू करने के लिए मानव मार्शल कलाकारों के तरीकों का उपयोग करना, यह स्वाभाविक रूप से कुछ निरर्थक था। इस बिंदु को स्पष्ट करते हुए सब कुछ संभालना आसान था। मिहिर अपने पैर क्रॉस करके बैठ गया और दोनों आंखें कसकर बंद कर लीं। अपने मस्तिष्क के अंदर उसने उस दृश्य का अनुकरण किया जब उसने flame movement through dragon carnage को अंतहीन रूप से अंजाम दिया था। धीरे धीरे मिहिर के पूरे शरीर की मांसपेशियां ऐंठने लगीं। इस प्रकार का आक्षेप अधिकाधिक तीव्र होता गया। अचानक मिहिर ने दोनों आंखें खोलीं और अपनी पूरी ताकत से एक हथेली बाहर धकेल दी। उसकी हथेली के केंद्र से एक हल्की ड्रैगन दहाड़ निकल रही थी। यह दृश्य देखकर मिहिर के चेहरे पर उत्साह झलक उठा। नौवां स्तर। मिहिर उसने नौवें स्तर में प्रवेश किया।
वह उन्होंने ली फैंटियन को पीछे छोड़ दिया और इन दस हज़ार वर्षों में नंबर एक व्यक्ति बन गए। मिहिर का नाम लाइट स्क्रीन पर नौवें स्तर पर दिखाई देने पर गो ताओकुन अचानक चिल्लाया। जब से उन्हें पता चला कि मिहिर आठवें स्तर में प्रवेश कर गया है, ये कुछ लोग अब बंद एकांत में रहने के मूड में नहीं थे। विशेषकर तब जब मिहिर वास्तव में आठवें स्तर पर दस दिनों तक रहा। इससे उनकी भूख और भी बढ़ गई। यहाँ तक कि क्यूई हाई भी बीच बीच में अपना सिर उठाकर लाइट स्क्रीन की ओर देखता था, यह देखना चाहता था कि मिहिर नौवें स्तर में प्रवेश कर गया है या नहीं। लेकिन मिहिर आठवें स्तर पर रुका हुआ लग रहा था और उसकी कोई गतिविधि नहीं थी। गो ताओकुन उन सभी ने बस इस पर बात की, उनमें से हर एक बारी बारी से प्रतिदिन निगरानी करता था कि मिहिर नौवें स्तर में प्रवेश कर गया है या नहीं। आज तक गो ताओकुन ने आखिरकार मिहिर का नाम नौवें स्तर पर देखा। उसके चिल्लाने पर सभी लोग चौंक कर उठ खड़े हुए। नौवें स्तर का क्या मतलब था, ये कुछ लोग बहुत स्पष्ट थे। न जाने इसकी शुरुआत कब हुई, ली फैंटियन का नाम हमेशा दस हज़ार वर्षों में नंबर एक प्रतिभा के खिताब से नवाजा गया। और अब ये खिताब मिहिर के सिर सजने वाला था। भले ही अंथीन दुनिया एक छोटी सी दुनिया थी, दस हज़ार वर्षों में कितनी प्रतिभाएँ पैदा होंगी? इन प्रतिभाओं के बीच कुछ आश्चर्यजनक पात्रों की कोई कमी नहीं थी, जैसे grand Yan true lord Lu Linfeng. लेकिन अब इन तथाकथित प्रतिभाओं को मिहिर के चरणों में अपना सिर झुकाना पड़ा। युवा पीढ़ी के ये कुछ पूर्व सबसे मज़बूत लोग इस ऐतिहासिक क्षण के साक्षी बने, उनके दिलों में जो उत्साह और प्रशंसा थी, उसे शब्दों में व्यक्त करना स्वाभाविक रूप से कठिन था। जब से मिहिर आठवें स्तर पर पहुँचा, लियू होंग सहित इन चार लोगों ने पहले ही अपना सारा घमंड त्याग दिया। भले ही वे और भी अधिक उग्र और घमंडी थे, उन्होंने अपनी चेतना की जाँच की और जानते थे कि उनके लिए आठवें स्तर इस प्रकार के स्तर तक पहुँचना असंभव था। पांचवां स्तर और आठवां स्तर, इसके बीच के गैप को दूरी से नहीं मापा जा सका। अब जब मिहिर ने अंतिम स्तर पर कदम रखा तो इससे वे पहले से ही प्रशंसा में चारों खाने चित हो गए। जैसा कि क्यूई हाई ने उस समय कहा था, शायद किसी दिन उन्हें मिहिर का अनुसरण करने पर गर्व होगा। भले ही यह सिर्फ़ एक किंवदंती है, इन अंतिम तीन स्तरों की कठिनाइयाँ निश्चित रूप से ऐसी हैं जिनकी हम कल्पना नहीं कर सकते हैं। मिहिर वह वास्तव में ऐसे कठिनाई स्तर के तहत लगातार दो राउंड पार कर सकता था। सचमुच आश्चर्यजनक, किन यान ने कहा। उस समय ग्रैंड यान ट्रू लॉर्ड, वह आश्चर्यजनक रूप से प्रतिभाशाली व्यक्ति, केवल सातवें स्तर तक ही पहुँच पाया था। मिहिर अब नौवें स्तर पर पहुँच गया है। न्यूनतम स्तर पर भी उसकी उपलब्धियाँ उससे कम नहीं होंगी, ठीक है, गो ताओकुन ने कहा। यह निश्चित है। प्राचीन काल से कभी कोई ऐसा नहीं हुआ जो नौवें स्तर तक पहुँच पाया है। कम से कम मिहिर संभवतः ग्रैंड यान ट्रू लॉर्ड से भी बदतर नहीं हो सकता, किन यान ने कहा। हे, मुझे आश्चर्य है कि मिहिर की किंवदंती कितने वर्षों तक हमारी अंथीन दुनिया में प्रसारित होगी। अब मुझे लगता है कि उनका अनुयायी होना कोई बुरी बात नहीं है। शायद उसके दैवीय क्षेत्र में आरोहण के बाद हम उसके कोट पर सवारी करने वाले मुर्गे और कुत्ते भी बन सकते हैं। गो ताओकुन ने कहा। ओह, तुम मुर्गी और कुत्ते हो। लेकिन अभी मुझे सच में लगता है कि मिहिर एक महान भाग्य वाला व्यक्ति है।
उसके साथ चलने से हमें अनंत लाभ प्राप्त हो सकते हैं, किन यान ने कहा। बगल में यिन यान हुआ ने चुपचाप अपना सिर हिलाया। ज़ाहिर है, वह भी इन शब्दों से काफ़ी सहमत थी। और भले ही लियू होंग ने कुछ नहीं बोला, लेकिन उनके हाव भाव से भी पता चल रहा था कि मिहिर का अनुयायी बनने के बारे में उनकी पहले से ही कोई राय नहीं थी। क्यूई हाई ने पूरी तरह से बात नहीं की, लाइट स्क्रीन को खाली घूरते हुए। यह भी अनिश्चित था कि वह क्या सोच रहा था। नौवें स्तर का स्थान। काले कपड़े पहने उस व्यक्ति ने मिहिर को घूर कर देखा और भावनात्मक आह भरते हुए कहा, आखिरकार तुम यहाँ आ ही गए। मैंने सोचा था कि आप पद छोड़ना चुनेंगे। मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे आधे रास्ते में हार मानने की आदत नहीं है। क्या आपको लगता है कि आप अपनी वर्तमान ताकत के साथ इस नौवें स्तर को पार कर सकते हैं? आप अपनी बुद्धि से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यह हथेली कितनी शक्तिशाली होगी। आपकी वर्तमान ताकत के साथ इसे पार करने में सक्षम होना बिल्कुल असंभव है। और इसे पास न कर पाने का नतीजा मृत्यु है। आप इन दस हज़ार वर्षों में सबसे प्रतिभाशाली युवा हैं। तुम्हें व्यक्तिगत रूप से मारना मैं वास्तव में सहन नहीं कर सकता, काले कपड़े पहने व्यक्ति ने कहा। काले कपड़े पहने उस व्यक्ति ने रास्ते में मिहिर की स्वर्ग विरोधी प्रतिभा देखी। वह स्वाभाविक रूप से अपने दिल में ऐसी प्रतिभा को नष्ट करने के लिए तैयार नहीं था। ऊहू, बिना कोशिश किए कैसे पता चलेगा? वरिष्ठ अपनी चाल चलें, मिहिर ने इस दुनिया की परवाह किए बिना उदासीनता से कहा। काले कपड़े वाला व्यक्ति चुप रहा और कुछ नहीं बोला। जिस कारण से उन्होंने यह अनुमान लगाया कि मिहिर नौवें स्तर को पार नहीं कर सका, वह वास्तव में यह था कि मिहिर ने बाद के पाँच दिनों में कुछ भी नहीं किया था। उन्होंने पाँच दिनों तक आठवें स्तर पर एकांत में ध्यान किया। इससे पहले मिहिर ने एक सच्चे ड्रैगन की ताकत को नियंत्रित करने की विधि खोजने में तीन दिन का समय लगाया था। इसने वास्तव में काले कपड़े पहने व्यक्ति को थोड़ा आश्चर्यचकित कर दिया था। लेकिन जिस बात ने उन्हें हैरान कर दिया, वह यह थी कि मिहिर वास्तव में बाद के पाँच दिनों में पूरे समय एकांत में ध्यान करते रहे। मार्शल तकनीक और समझने वाली अवधारणाएँ अलग थीं। पूर्व को लगातार प्रशिक्षण के लिए एक की आवश्यकता थी। विशेष रूप से ड्रैगन रेस की मार्शल तकनीक को और भी अधिक निखारने के लिए समय की आवश्यकता थी। मिहिर ने नहीं सोचा था कि वह एक सच्चे ड्रैगन की ताकत का उपयोग करके नौवें स्तर को पार कर सकता है है ना? एक हथेली को मुक्त करने के लिए सच्चे ड्रैगन की ताकत का उपयोग करना और एक हथेली को मुक्त करने के लिए coiling dragon heaven devastating palm का उपयोग करना दो पूरी तरह से अलग अवधारणाएँ थीं। या शायद मिहिर इन पाँच दिनों के दौरान coiling dragon heaven devastating palm को समझ रहा था, लेकिन उसे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई किस कोण से देखता है, मिहिर को नौवें स्तर तक पहुँचने की उम्मीद नहीं थी। मेरी सलाह है कि बेहतर होगा कि आप हार मान लें। Coiling dragon heaven devastating palm ultimate palm, हालाँकि मैं केवल 20 परसेंट ताकत का उपयोग कर रहा हूँ, यह वह धारा भी नहीं है जिसका आप मुकाबला कर सकते हैं। यदि आप कुंडलित ड्रैगन स्वर्ग विनाशकारी पाम को समझ सकते हैं तो अभी भी आशा है। हालाँकि आप जीत हासिल नहीं कर सकते, लेकिन कम से कम आपके पास अपनी रक्षा करने की ताकत तो है। लेकिन आपने केवल एक सच्चे ड्रैगन की ताकत को संचालित करने की विधि को समझा है और coiling dragon heaven devastating palm के बारे में मूल बातें नहीं सीखी हैं।
जीवित रहना बिल्कुल असंभव है, कुछ देर सोचते हुए काले कपड़े पहने व्यक्ति ने फिर भी उसे प्रोत्साहित किया। ऐसा नहीं था कि काले कपड़े वाला वह व्यक्ति मिहिर को लेकर निराशावादी था। इसके विपरीत वह मिहिर को लेकर बहुत आशावादी था। लेकिन वह कोइलिंग ड्रैगन हेवन डिस्टैटिंग पाम की ताकत के बारे में और भी स्पष्ट था। इस मार्शल तकनीक की ताकत मिहिर अनुभव करने में असमर्थ था। इस नौवें स्तर की कठिनाई बहुत विकृत थी। आपको पहले विशाल स्वर्ग पगोड़ा से बाहर निकलना चाहिए। आप अभी भी जवान हैं। दस साल बाद फिर से विशाल स्वर्ग पगोड़ा में आए, यह नौवां स्तर भी आपके लिए ज्यादा नहीं माना जाएगा। उस समय आप किसी ऊंचे स्थान से विस्मयकारी दृश्य की अनुभूति का अनुभव कर सकेंगे। जवान आदमी कभी कभी एक कदम पीछे हटो और यह अंतहीन नीला आसमान है। काले कपड़े पहने व्यक्ति से आग्रह किया। मिहिर ने काले कपड़े पहने व्यक्ति की ओर देखा और अचानक मुस्कुराते हुए कहा, सीनियर की चिंता के लिए बहुत धन्यवाद। लेकिन इस नौवें स्तर पर मैं अभी भी चुनौती देना चाहता हूं। मेरी दुनिया में पीछे सभी खड़ी चट्टानें और ऊंची चट्टानें हैं। केवल मेरे सामने अनंत नीला आकाश है। ये कुछ वीरतापूर्ण शब्द नहीं थे, बल्कि मिहिर द्वारा व्यक्त किए गए शक्तिशाली आत्मविश्वास ने काले कपड़े पहने व्यक्ति को स्पष्ट रूप से प्रभावित किया। फिर भी काले कपड़े पहने उस व्यक्ति ने जिस तरह से देखा, वह अभी भी मिहिर की सोच को समझ नहीं पा रहा था। एक कदम पीछे अंतहीन नीला आसमान, यह थी काले कपड़े पहने व्यक्ति की जीवन की समझ। लेकिन एक कदम आगे बढ़ते हुए अनंत नीला आसमान, ये थी जीवन के प्रति मिहिर की समझ। भले ही यह पिछला जीवन हो या यह जीवन, मिहिर के शब्दकोश में ये दो शब्द बैक डाउन नहीं थे। इसके अलावा मिहिर के लिए वह सचमुच अगले दस वर्षों तक इंतजार नहीं कर सकता था। मिहिर के लिए दस साल बहुत लंबे थे। अरे तुम यह लड़का वास्तव में काफी अलग हो। तथापि यह आप स्वयं ही मांग रहे हैं। यदि तुम मेरे हाथों मर जाओ तो तुम्हें कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए। मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, कोई शिकायत नहीं, कोई पछतावा नहीं। अच्छा, चूंकि बात ऐसी है तो मैं तुम्हारी इच्छा पूरी कर दूंगा। काले कपड़े वाले ने बात खत्म की। नौवें स्तर का पूरा स्थान धूमिल हो गया। अब देखना ही था कि उसने अपनी हथेली ऊपर उठाई। अत्यंत हिंसक आभा सभी दिशाओं में फैल गई। एक विशाल नीला अजगर धीरे धीरे स्पष्ट हो गया, जो काले कपड़े पहने व्यक्ति के पीछे घूम रहा था, और जब वह मिहिर की ओर देखता था तो उसके चेहरे पर बर्बरता दिखाई देती थी। हालांकि वह जानता था कि यह सिर्फ एक धर्म मूर्ति थी, फिर भी मिहिर को जबरदस्त दबाव महसूस हुआ। मिहिर की आस्तीन का कोना ऊपर उठाते हुए तेज हवा चली। ताड़ का बल अभी भी छोड़ा जाना बाकी था। वह पहले से ही एक प्रभावशाली गति थी जिसने आकाश को धूमिल कर दिया और पृथ्वी को ढककर हर चीज को अपनी चपेट में ले लिया। इस कुंडलित ड्रैगन स्वर्ग विनाशकारी पाम को बल के साथ आकाश को चकनाचूर करने में सक्षम माना जाता है। सचमुच इसकी प्रतिष्ठा के योग्य। उन्होंने अपनी खेती को आठवें स्तर के समुद्री परिवर्तन तक दबा दिया और केवल 20% वास्तविक ड्रैगन की ताकत का उपयोग किया। इस अंतिम हथेली में वास्तव में ऐसी शक्ति है। काले कपड़े पहने उस व्यक्ति की यह हथेली मिहिर की कल्पना से कहीं अधिक शक्तिशाली थी। नौवें स्तर और आठवें स्तर की कठिनाइयां वास्तव में इस मौजूदा स्तर के समान स्तर पर नहीं थीं। कोई आश्चर्य नहीं कि काले कपड़े पहने व्यक्ति उससे नौवें स्तर से बाहर निकलने का आग्रह करता रहा। कठिनाई का यह स्तर वास्तव में कोई सामान्य प्रकार का अजीब नहीं था। वह वास्तव में नहीं जानता था कि क्या यह विशाल स्वर्ग पगोड़ा का मालिक एक मनोरोगी था या नहीं, जिसने वास्तव में कठिनाई के ऐसे स्तर को बाधा के रूप में खड़ा किया था। इसे संभवतः कैसे साफ किया जा सकता है?
इसके अलावा बिना किसी संदेह के इस काले कपड़े वाले व्यक्ति की असली ड्रैगन ताकत स्पष्ट रूप से पहले से ही अत्यधिक उच्च स्तर पर विकसित की गई थी। केवल 20 परसेंट वास्तविक ड्रैगन की ताकत वास्तव में ऐसी भयावह चाल उत्पन्न कर सकती है। मिहिर ने बिना अपनी नजरें हिलाए उस काले कपड़े पहने व्यक्ति को देखा और उसकी हर हरकत को अपने दिमाग में मैप किया। अचानक मिहिर के मुंह के कोनों पर मुस्कुराहट का एक संकेत चमक गया, तो यह ऐसा ही है। उसने धीरे से अपनी आंखें बंद कर लीं। उसके शरीर की मांसपेशियां एक अजीब गति से हिलने लगीं। मिहिर ने काले कपड़े पहने व्यक्ति के तरीके से सीखा, अपनी हथेली उठाकर अपने पूरे शरीर में असली ड्रैगन की ताकत का प्रयोग किया। मिहिर के पीछे एक बेहोश प्रेत दिखाई दिया। यह वास्तव में एक धर्म मूर्ति नीला ड्रैगन भी था। जब काले कपड़े पहने उस व्यक्ति ने यह दृश्य देखा तो उसकी पुतलियां सिकुड़ गईं और उसकी दृष्टि में अविश्वसनीय आश्चर्य प्रकट हुआ। यह लड़का, आखिर उसने इसे कैसे पूरा किया? यह मेरा पहली बार है जब मैं coiling dragon heaven devastating palm की अंतिम हथेली की कास्टिंग कर रहा हूं। वह, उसने वास्तव में इसे सीखा? यह कैसे संभव है? इस समय काले कपड़े पहने व्यक्ति के हृदय में जो आश्चर्य था उसे शब्दों में वर्णित नहीं किया जा सकता। वह वास्तव में यह कल्पना करने में असमर्थ था कि एक प्रतिभा इतने कम समय में coiling dragon heaven devastating palm को कैसे समझ सकती है। वास्तव में इस संसार में ऐसा स्वर्ग विरोधी प्रतिभाशाली युवक था। काले कपड़े पहनने वाला इस समय पहले से ही अपने कौशल को ढालने के महत्वपूर्ण मोड़ पर आ गया था। उसने सदमे को जबरदस्ती अपने दिल में दबा लिया और कौशल डालना जारी रखा। कुंडलित ड्रैगन स्वर्ग विनाशकारी पाम टूटते सितारे। काले कपड़े पहने उस व्यक्ति ने तेज चीख मारी। धर्म मूर्ति सच्चा ड्रैगन एक दहाड़ के साथ जारी किया गया था। वह गति वास्तव में स्वर्ग और पृथ्वी को चौंका देने वाली और देवताओं तथा भूतों को रुलाने वाली थी। एक धर्म मूर्ति सच्चा ड्रैगन अपने नुकीले दांत निकालकर और पंजे लहराते हुए मिहिर की ओर उड़ गया। एक धर्म मूर्ति को संघनित करने में सक्षम होने के लिए यह संकेत दिया गया कि रक्तरेखा शक्ति बहुत मजबूत थी और एक सच्ची ड्रैगन धर्म मूर्ति को संक्षिप्त करना और भी अधिक कठिन धर्म मूर्ति थी। यहां तक कि असली ड्रैगन रेस में भी बहुत कम लोग ही इसे संक्षेप में प्रस्तुत कर सकते हैं। इसलिए उसकी आंखों के सामने यह नीला ड्रैगन पिछले दो स्तरों से बिल्कुल अलग स्तर पर था। इस समय मिहिर ने अचानक दोनों आंखें खोल दी। ऐसा लग रहा था जैसे उसने अपने शरीर की सारी ताकत लगा दी हो और धर्म की मूर्ति को अपने पीछे धकेल दिया हो। काले कपड़े पहने व्यक्ति की धर्म मूर्ति नीला ड्रैगन की तुलना में मिहिर की धर्म मूर्ति नीला ड्रैगन बहुत अधिक भ्रामक और आकार में भी छोटा था। जाहिर है यह कहीं अधिक घटिया था, लेकिन यह कुंजी नहीं थी। महत्वपूर्ण बात यह थी कि मिहिर जैसा छोटा नौसिखिया वास्तव में एक धर्म मूर्ति नीला ड्रैगन को संघनित कर सकता था। गड़गड़ाहट। दो धर्म मूर्ति नीला ड्रैगन एक साथ भयंकर रूप से टकरा गए। उत्पन्न सदमे की लहर ने व्यावहारिक रूप से पूरे नौवें स्तर को प्रभावित किया। काले कपड़े वाला व्यक्ति इस तूफान में एक इंच भी नहीं हिला। इतनी तीव्र टक्कर का वास्तव में उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा, लेकिन मिहिर ऐसा नहीं कर सका। उसने सीधे ही एक बड़ा कौर खून की उल्टी कर दी, जिसका जबरदस्त असर हुआ। यदि ऐसा नहीं है कि उसका वर्तमान शरीर ड्रैगन रक्त के रिमोल्डिंग से गुजरा है और पहले से ही वह नहीं रह गया है, तो यह झटका उसके जीवन का दावा कर सकता है।
हालाँकि यह अभी खत्म नहीं हुआ था। काले कपड़े पहने व्यक्ति की धर्म मूर्ति नीला ड्रैगन ने सीधे मिहिर की धर्म मूर्ति को तोड़ दिया और मिहिर की ओर हमला करना जारी रखा। लेकिन इस समय धर्म मूर्ति नीला ड्रैगन केवल एक धुंधली छवि के साथ रह गया था। ज़ाहिर है, असली ड्रैगन ताकत का एक बड़ा हिस्सा खर्च किया गया था। असंख्य वर्षा तलवार ब्लेड। मिहिर को जरा भी झिझक नहीं हुई। उसने अपने शरीर पर लगी चोटों को बलपूर्वक दबाया और अपने शरीर की सारी सार ऊर्जा को बिना कुछ रोके असंख्य वर्षा तलवार ब्लेडों को क्रियान्वित करते हुए संचालित किया। गड़गड़ाहट। एक और जोरदार टक्कर। लेकिन इस बार हंगामा पहले जितना तीव्र नहीं था। मिहिर ने फिर से खून की बड़ी उल्टी की और ज़मीन पर कमज़ोर होकर गिर गया। हालाँकि धर्म मूर्ति नीला ड्रैगन के पास केवल एक बेहोश प्रेत बचा था, शक्ति अभी भी बेहद मज़बूत थी। मिहिर ने उन परिस्थितियों में बलपूर्वक सार ऊर्जा का प्रयोग किया जहाँ वह घायल था। इसकी वजह से पहले से ही उसकी चोटें बढ़ती जा रही थीं। एक बार फिर तीव्र प्रभाव झेलते हुए वह इस समय पहले से ही बहुत कमज़ोर था। हालाँकि काले कपड़े पहने व्यक्ति की धर्म मूर्ति नीला ड्रैगन अंत में मिहिर द्वारा पूरी तरह से समाप्त हो गया था। काले कपड़े पहने व्यक्ति ने यह दृश्य देखा और काफ़ी देर तक अवाक रह गया। आखिरकार उसने फिर भी आह भरी और कहा, मेरे पास वास्तव में कल्पना करने का कोई तरीका नहीं है कि आपने कुंडलित ड्रैगन स्वर्ग विनाशकारी पाम को कैसे समझा। इस तरह एक दया। उस साथी की आवश्यकताओं के अनुसार आपको अंत में खड़ा होना ही होगा। लेकिन इस समय आप गंभीर रूप से घायल हैं और आपकी मूल ऊर्जा समाप्त हो गई है। खड़े होने के बारे में भूल जाओ, थोड़ा सा हिलना भी शायद असंभव है। काले कपड़े वाला वह व्यक्ति सचमुच सदमे में था। लेकिन वह विशाल स्वर्ग पगोड़ा के मालिक की आवश्यकताओं के विरुद्ध जाने में असमर्थ था। यदि मिहिर खड़ा नहीं हो सका तो भी अंत में असफल ही होगा। लेकिन तुम्हें खेद महसूस करने की भी ज़रूरत नहीं है। आपने पहले ही बहुत अच्छा किया है। विशाल स्वर्ग पगोड़ा मार्शल कलाकारों को दूसरी बार प्रवेश करने से मना नहीं करता है। आपकी प्रतिभा के साथ नौवां स्तर दस साल बाद आपके सामने उल्लेख करने के लायक ही नहीं होगा। काले कपड़े पहने व्यक्ति ने सांत्वना दी। ज़मीन पर पड़ा मिहिर उत्तेजित हो गया और अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए संघर्ष करने लगा। नहीं, यह अभी तक खत्म नहीं हुआ है। मिहिर की मुट्ठियाँ कसकर भींच गईं क्योंकि उसने शरीर की सारी ताकत लगा दी, उठना चाहता था। काले कपड़े पहने उस व्यक्ति के हाव भाव बदल गए। मिहिर की चोटों को लेकर उनका फैसला गलत नहीं होना चाहिए। तार्किक रूप से कहें तो मिहिर के लिए खड़ा होना असंभव था। लेकिन यह लड़का टकराना। मिहिर ने थोड़ा संघर्ष किया, लेकिन फिर भी वह फिर से ज़मीन पर गिर गया। अब और संघर्ष मत करो। अगर ऐसा ही चलता रहा तो तुम मर जाओगे। हार स्वीकाराना। विशाल स्वर्ग पगोड़ा आपके घावों का इलाज कर सकता है। मिहिर को इतना जिद्दी देखकर काले कपड़े वाला व्यक्ति भी काफ़ी चिंतित हुए बिना नहीं रह सका। इस coiling dragon heaven distracting palm की अंतिम हथेली में कुछ भी नहीं था जिसे तुच्छ समझा जा सके। मिहिर को इस समय चोटों के ऊपर चोटें लगी हुई थीं। भले ही उसके शरीर में ड्रैगन के खून की रिमोल्डिंग हुई हो, यह पहले ही अपनी सीमा तक पहुँच चुका है।
मिहिर का इस तरह खिलवाड़ करना सचमुच उसकी जान जोखिम में डालना होगा। नहीं, मैं मैं कर सकता हूं। खड़े हो जाओ, मिहिर ने हठपूर्वक कहा। वह फुंफकारती हुई धौंकनी की तरह बहुत जोर से हांफने लगा। जाहिर है उसका शरीर पहले ही अपनी सीमा तक पहुंच चुका था। फिर भी उसने फिर भी हठपूर्वक अपने शरीर को ऊपर उठाया और धीरे धीरे उठ गया। इस दृश्य को देखकर काले कपड़े पहने वह व्यक्ति भी भावुक हो गया। उसकी इच्छा थी कि वह आगे बढ़े और मिहिर का साथ दे, लेकिन काले कपड़े पहने उस व्यक्ति को पता था कि अगर उसने सच में ऐसा किया तो मिहिर न केवल उसे धन्यवाद नहीं देगा बल्कि उससे नफरत करेगा, क्योंकि उस तरीके से न केवल मिहिर की चुनौती विफल हो जाएगी बल्कि मिहिर की गरिमा को भी रौंद दिया जाएगा। यह एक अद्वितीय प्रतिभा का गौरव था। मिहिर मर सकता था, लेकिन उसे दूसरे लोगों के दान की बिल्कुल जरूरत नहीं थी। आखिरकार मैं समझ गया कि आप ऐसा मंच क्यों बनाना चाहते हैं। वह और आप वास्तव में एक जैसे हैं, काले कपड़े पहने व्यक्ति ने मन ही मन बड़बड़ाया। ऐसा लग रहा था जैसे उसे कुछ समझ आ गया हो। वे बहुत समान थे। टकराना। मिहिर एक बार फिर जमीन पर गिर पड़ा। यह चौथी बार था जब वह असफल हुए। इन प्रयासों के दौरान उसके घावों पर असर पड़ा और हर बार वह और भी बदतर हो गया। उसने कई कौर खून की उल्टी की थी। उसका रंग लगातार पीला होता गया और उसकी सांसें धीरे धीरे कमजोर होती गईं। लेकिन उसने फिर भी हठपूर्वक एक बार फिर खड़े होने का प्रयास किया। अर्घ। मिहिर ने चिल्लाने में अपने शरीर की सारी ताकत लगा दी। इस बार वह अंततः उठ खड़ा हुआ, लेकिन उसके दोनों पैरों में पहले से ही जरा भी ताकत नहीं थी। वह खड़ा हुआ और उसके पैर कमजोर हो गए और वह लगभग फिर से गिर पड़ा। कुछ कदम लड़खड़ाने के बाद ही मिहिर ने बमुश्किल अपना फिगर स्थिर किया। हफ। आवेश। मिहिर बिना रुके हाँफ रहा था। वह पहले से ही हद से ज्यादा थका हुआ था। उसका शरीर डोलता रहा परंतु शुरू से आखिर तक गिरा नहीं। यह दृश्य देखकर काले कपड़े पहने उस व्यक्ति का चेहरा आखिरकार बदल गया। यदि यह कहा जाए कि पहले उसके मन में मिहिर के प्रति एक प्रतिभा की सराहना थी, तो इस क्षण वह मिहिर के प्रति प्रशंसा से भर गया था। उसने बहुत पहले ही देख लिया था कि मिहिर पहले ही अपनी सीमा तक पहुंच चुका था। खड़े होने में सक्षम होने के लिए मिहिर को पूरी तरह से एक सांस पर निर्भर रहना पड़ा। अपार इच्छा शक्ति के बिना यह किया ही नहीं जा सकता था। काले कपड़े पहने व्यक्ति मिहिर के सामने आया और बोला, बेटे, तुम भविष्य में दुनिया को हिला देने वाली शख्सियत बनोगे। आपकी प्रतीक्षा करने में सक्षम होने के लिए इस स्थान की पचास हजार वर्षों तक कड़ी सुरक्षा करना भी व्यर्थ नहीं गया। मिहिर ने उस पर कोई ध्यान नहीं दिया। वह अब भी अपना सिर झुकाए लगातार वहीं झूल रहा था। इन काले कपड़े पहने उस व्यक्ति को अचानक कुछ गड़बड़ का पता चला। करीब से देखने पर पता चला कि वास्तव में मिहिर की दोनों आंखें कसकर बंद थीं। वह पहले ही बेहोश होकर मर चुका था। स्थिति देखकर काले कपड़े पहने उस व्यक्ति ने एक लंबी आह भरी और एक हाथ से इशारा किया। हवा से प्रकाश की एक किरण चमकी जिसने मिहिर को अंदर तक घेर लिया। मिहिर के शरीर की आभा पहले से ही बहुत कमजोर थी। अगर अब भी इसका इलाज नहीं किया गया तो वह सचमुच मर जाएगा। लेकिन काले कपड़े पहने वह व्यक्ति वास्तव में यह कल्पना करने में असमर्थ था कि मिहिर ने खड़े होने के लिए किस तरह की इच्छा शक्ति पर भरोसा किया था। काले कपड़े पहने उस व्यक्ति ने प्रकाश प्रभामंडल के मध्य मिहिर की ओर देखा। उनकी अभिव्यक्ति और भावनाएं जटिल थीं। कितने साल हो गए जब उसकी भावनाएं इतनी उत्तेजित हो गई थीं।
उन्होंने अपने विशाल स्वर्ग पगोड़ा में पचास हजार वर्षों तक प्रतीक्षा की। फिर भी एक भी ऐसा नहीं था जो सचमुच उसके दर्शनीय स्थलों में प्रवेश कर सके। कई हजार साल पहले जब ली फैंटियन नामक वह युवक उसके सामने आया तो अंततः उसकी आंखें चमक उठीं। हालांकि ली फैंटियन अंततः आठवें स्तर तक नहीं पहुंच सके। इससे उन्हें काफी समय तक पछतावा भी महसूस हुआ। मिहिर की उपस्थिति तक आखिरकार इस युवक ने उसे एक वास्तविक झटका दिया। सच तो यह है कि पहले तीन स्तरों पर काले कपड़े पहने व्यक्ति को अभी तक यह महसूस नहीं हुआ कि मिहिर ली फैंटियन से अधिक मजबूत था। लेकिन जब मिहिर को दूसरा पूर्ण समापन मिला तो काले कपड़े पहने व्यक्ति को अंततः मिहिर की असाधारणता का एहसास हुआ। विशेषकर मिहिर ने ड्रैगन के रक्त को परिष्कृत किया था। इससे उन पर जबरदस्त प्रभाव पड़ा और अब वह काले कपड़े वाला व्यक्ति इस युवक के प्रति प्रशंसा से भर गया। इस युवा पिता में प्रतिभा थी, इच्छा शक्ति थी और भाग्यशाली मौके थे। मिहिर में पावर हाउस बनने के लगभग सभी गुण मौजूद थे। इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि उसने मिहिर पर उस व्यक्ति की परछाई देखी। जिद, एक अडिग आत्मा। इस क्षण तक उस काले कपड़े पहने व्यक्ति को आखिरकार विशाल हेवन पगोड़ा के मालिक द्वारा इस नौवें स्तर की बाधा खड़ी करने का उद्देश्य समझ में आ गया। नौवें स्तर के इस परीक्षण में केवल समझने की क्षमता ही नहीं थी, इसने व्यक्ति के चरित्र का और भी अधिक परीक्षण किया। मिहिर ने धीरे से दोनों आंखें खोलीं और पाया कि वह एक अज्ञात स्थान पर था। आप जाग रहे हैं? यह विशाल स्वर्ग पगोड़ा का केंद्रीय स्थान है। आपने पहले ही नौवां स्तर सफलतापूर्वक पार कर लिया है, एक बुजुर्ग आवाज ने कहा। मिहिर की नजरें धीरे धीरे केंद्रित हो गईं। उसकी नजर में एक दुबला पतला बूढ़ा आदमी था। तुम हो काले कपड़े वाला व्यक्ति? मिहिर ने एक पल के लिए झिझकते हुए पूछा। इस बूढ़े आदमी की शक्ल बहुत डरावनी थी। उसके चेहरे पर झुर्रियां पहले से ही आपस में गुच्छित होकर बहुत भयानक लग रही थीं। यह बूढ़ा आदमी लॉन्ग टेंग है। मिहिर के हाव भाव बदल गए और उसने पूछा, क्या सीनियर ड्रैगन रेस का सदस्य हो सकता है? लॉन्ग टेंग के चेहरे पर आश्चर्य प्रकट हुआ और उसे तुरंत एहसास हुआ, तुम, यह लड़का वास्तव में चतुर हो। तथापि इस बूढ़े आदमी ने कभी भी खुद को ड्रैगन रेस का सदस्य नहीं माना है। मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, सीनियर की ड्रैगन रेस मार्शल तकनीक पूर्णता के चरम पर है और उन्हें लॉन्ग ड्रैगन के उपनाम से भी नवाजा गया है। अगर मैं इसका अंदाजा भी नहीं लगा सकता तो मैं भी बहुत बेवकूफ हो जाऊंगा। लॉन्ग उपनाम वाले कई लोग थे, लेकिन coiling dragon heaven distorting palm ऐसी स्वर्ग विरोधी मार्शल तकनीक को इस स्तर तक विकसित करने में सक्षम होने के लिए वह बिल्कुल एक साधारण व्यक्ति नहीं था। दिव्य क्षेत्र की ड्रैगन दौड़ एक बहुत शक्तिशाली दौड़ थी। मिहिर ने स्वाभाविक रूप से अपने सामने इस बूढ़े व्यक्ति को इस जाति से जोड़ा। बात सिर्फ इतनी थी कि लॉन्ग टेंग की बातों से यह भी अंदाजा लगाया जा सकता था कि ड्रैगन जाति से उनका सीधा रिश्ता शायद इतना सरल नहीं था। हालांकि मिहिर बहुत जिज्ञासु था, फिर भी उसने बिना सोचे समझे सवाल पूछने की योजना नहीं बनाई थी। इससे वर्जनाओं का बहुत उल्लंघन हुआ। ठीक है लड़के, मैं बहुत उत्सुक हूं कि तुमने coiling dragon heaven distorting palm को कैसे समझा। इस समय जब मिहिर बेहोश था, लॉन्ग टेंग अपने दिमाग पर जोर डालने के बाद भी यह पता नहीं लगा सका कि यह समस्या क्या थी। किसी को यह जानना होगा कि उन्होंने इस मार्शल तकनीक पर कई हजार वर्षों से भी अधिक का प्रयास किया है, लेकिन मिहिर ने केवल कुछ ही दिनों का उपयोग किया और इसे समझ लिया। इसके अलावा वह जानता था कि मिहिर ने ताड़ कला का बिल्कुल भी अभ्यास नहीं किया है।
उन्होंने पूरे समय आठवें स्तर पर ध्यान किया। यह बहुत अजीब था। मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, अंतिम तीन स्तरों को coiling dragon heaven devastating palm द्वारा संरक्षित किया गया था। इसके अलावा, जब सीनियर लॉन्ग इस कदम का उपयोग कर रहे थे तो आप बहुत सोच विचार कर रहे थे, जैसे कि जानबूझकर मुझे स्पष्ट दृष्टिकोण देने दे रहे हों। फिर नौवें स्तर को पार करने का निर्णायक मोड़ स्वाभाविक रूप से केवल इस coiling dragon heaven devastating palm पर ही हो सकता है। इस लॉन्ग टेंग की ताकत के साथ सातवें स्तर और आठवें स्तर पर coiling dragon heaven devastating palm का स्तर केवल कौशल की मूल बातें प्रदर्शित करने के लिए हो सकता है। मिहिर की बातें सुनकर लॉन्ग टेंग ने अपना सिर थोड़ा हिलाया और कहा, तुम पंख बहुत तेज दिमाग हो। लेकिन इन कुछ दिनों में मैंने देखा कि आप पूरे समय ध्यान ही करते रहे और बिल्कुल भी अभ्यास नहीं किया। मिहिर मुस्कुराया और अपने सिर की ओर इशारा करते हुए कहा, सारी रिहर्सल यहीं हुई थी। लॉन्ग टेंग की हैरान नज़र को देखकर मिहिर ने आगे कहा, वास्तव में, जब से मुझे असली ड्रैगन की ताकत को नियंत्रित करने की विधि मिली, मैं पूरे समय इस बात पर विचार कर रहा था कि coiling dragon heaven devastating palm को कैसे पकड़ा जाए। बाद में मुझे पता चला कि जब सीनियर आपकी हरकतों को अंजाम देता है तो आप विशिष्ट समय पर एक प्रकार की विशेष तरंग जारी करेंगे। तो मैंने अनुमान लगाया कि इस coiling dragon heaven devastating palm की कुंजी यही थी। और इन कुछ दिनों में मेरा एकांतवास लगातार इसी प्रकार की तरंग की तलाश में था। लॉन्ग टेंग की निगाहें फिर गईं और उसने आश्चर्य से कहा, आ, क्या आप वास्तव में ड्रैगन लहर को देख सकते हैं? पता चला कि इसे ड्रैगन वेव कहा जाता है। यह बहुत उचित है, मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा। लॉन्ग टेंग ने गहरी सांस लेते हुए कहा, ड्रैगन रेस की सभी मार्शल तकनीकें ड्रैगन वेव के साथ जारी की जाती हैं। यह मार्शल तकनीक की ताकत और कमजोरी के अंतर के अनुसार है, ड्रैगन तरंग की कंपन आवृत्ति अलग होगी, बस इतना ही। Coiling dragon heaven devastating palm dragon race में भी एक अत्यंत शक्तिशाली मार्शल तकनीक है। ड्रैगन तरंग की तीव्रता स्वर्ग स्तर तक भी पहुँच जाती है। पहली बार जब आपने ड्रैगन वेव का उपयोग किया तो आप वास्तव में स्वर्ग रैंक परिमाण तक पहुँचने में सक्षम हो गए। लेकिन इन शब्दों ने मिहिर को स्तब्ध कर दिया। ओह, क्या यह बहुत मुश्किल है? इन शब्दों को सुनकर लॉन्ग टेंग का गला रुंध गया और पीछे के शब्दों को जबरदस्ती निगल लिया गया। लॉन्ग टेंग के उस विवादित चेहरे को और भी अधिक परेशान होता देख मिहिर को भी एहसास हुआ कि यह काफी कठिन लग रहा था। क्या आप जानते हैं कि मैं कितने वर्षों से dragon wave to heaven rank की खेती करता था? लॉन्ग टेंग ने काले चेहरे के साथ कहा। मिहिर ने कमजोरी से जवाब दिया, पांच साल। लॉन्ग टेंग का फिर से दम घुट गया और वह लगभग सांस नहीं ले पा रहा था। कुछ देर बाद उसे होश आया और उसने मिहिर से घूरकर कहा, सौ साल। मिहिर खुद भी बहुत उलझा हुआ था। उन्होंने केवल लॉन्ग टेंग के प्रदर्शन के अनुसार coiling dragon heaven devastating palm को निष्पादित करने की विधि की खोज की। वह पूरी तरह से नहीं जानता था कि ड्रैगन वेव किसे कहते हैं और यह भी नहीं जानता था कि ड्रैगन वेव का अभ्यास करना कितना कठिन था। लॉन्ग टेंग को यह कहते हुए सुनने के बाद ही मिहिर को अंततः पता चला कि दूसरे पक्ष के मन में उसका गला दबाकर हत्या करने की ऐसी इच्छा क्यों थी। यह पहली बार था जब उन्होंने ड्रैगन वेव का उपयोग किया था और यह वास्तव में स्वर्ग रैंक तक पहुँचने के मानक तक पहुँच गया था, जबकि लॉन्ग टेंग जैसे शिखर विशेषज्ञ ने वास्तव में सौ साल का उपयोग किया था। मिहिर की अभिव्यक्ति थोड़ी अजीब थी क्योंकि उसने कहा, ए हा सीनियर लॉन्ग, मैं एक अंधी बिल्ली हूं जो मरे हुए चूहे से टकरा रही है।
वास्तव में मुझे प्रशिक्षित करने के लिए शायद मुझे भी सौ वर्षों तक प्रशिक्षण की आवश्यकता होगी। कौन जानता था कि लॉन्ग टेंग का चेहरा फिर से काला हो गया है। उसने अपनी दाढ़ी बढ़ाई और घबराकर घूरते हुए कहा, इस बूढ़े आदमी को इतनी बकवास मत करो। क्या आपको लगता है कि सौ वर्षों में हेवन रैंक ड्रैगन वेव प्राप्त करना पहले से ही बहुत सामान्य बात है? मिहिर ने अजीब सी मुस्कान दी, लेकिन लॉन्ग टेंग अपनी अभिव्यक्ति से भी बता सकता था कि वह क्या सोचता है। जब यह बूढ़ा आदमी छोटा था तो मुझे ड्रैगन जाति की नंबर एक प्रतिभा के रूप में जाना जाता था। सामान्य लोगों को ड्रैगन वेव को हेवन रैंक तक बढ़ाने के लिए कम से कम तीन सौ वर्षों की आवश्यकता है। नहीं करने के लिए अगर इसे भूल जाओ, बातचीत के उन बासी विषयों के बारे में बात नहीं कर रहे हो, लॉन्ग टेंग ने कहा और अपना हाथ लहराया। खांसी खांसी, सीनियर लॉन्ग, मेरा मतलब यह नहीं था। इसे भूल जाओ, इसे भूल जाओ। आपका क्या मतलब है, क्या मैं अभी भी नहीं जानता? तुम सनकी हो। लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि हर कोई सनकी है। मैं आपको बता दूँ, यह ड्रैगन लहर छह सीमाओं में विभाजित है। पीली रैंक, रहस्यवादी रैंक, पृथ्वी रैंक, स्वर्ग रैंक, आत्मा रैंक और दिव्य रैंक। यद्यपि आपका coiling dragon heaven devastating palm वर्णनातीत है, ड्रैगन लहर वास्तव में पीक अर्थ रैंक की सीमा तक पहुँच गई थी। इस स्तर के साथ आप coiling dragon heaven devastating palm की खेती करने से आधे प्रयास के साथ दोगुने परिणाम मिलेंगे, लॉन्ग टेंग ने कहा। मिहिर ड्रैगन जाति की साधना पद्धतियों से पूर्णतया अनभिज्ञ था। इस समय लॉन्ग टेंग की बातें सुनकर उसकी दिलचस्पी बढ़ गई। वह वर्णनातीत coiling dragon heaven devastating palm जिसे उसने पहले ही निष्पादित किया था, वह पहले से ही उस तरह की शक्ति तक पहुँच गया था। तो फिर असली coiling dragon heaven devastating palm कितना शक्तिशाली होना चाहिए? यह बात कोई भी coiling dragon heaven devastating palm Long Teng को देखकर बता सकता है। हालाँकि मिहिर कम समय में उस स्तर तक नहीं पहुँच सके, लेकिन अगर उन्होंने इसे सीख लिया तो यह निश्चित रूप से अब उनके सबसे महान तुरुपों में से एक होगा। यह असंख्य वर्षा तलवार ब्लेड से भी आगे निकल जाएगा। आगे लॉन्ग टेंग का अर्थ सुनकर उसके पास ड्रैगन रेस की मार्शल तकनीकों को विकसित करने की अच्छी प्रतिभा थी। इससे मिहिर और भी अधिक प्रभावित हुआ। किसी को यह जानना होगा कि उच्चतम स्तर पर खेती की गई यह coiling dragon heaven devastating palm सर्वोच्च सच्चे इरादों से बिल्कुल भी बदतर नहीं थी। सीनियर लॉन्ग, यह कुंडलित ड्रैगन स्वर्ग विनाशकारी पाम। मिहिर ने मुस्कुराते हुए पूछा। लॉन्ग टेंग ने एक कुरूप मुस्कान दी और कहा, आराम करो, यह coiling dragon heaven devastating palm नौवें स्तर को पार करने के लिए पुरस्कारों में से एक है। अगर यह तुम्हें सिखाया ही नहीं गया तो मैं इतनी मेहनत किस लिए करूँगा? में से एक पुरस्कार। मिहिर की आँखें चमक उठीं। Coiling dragon heaven devastating palm पहले से ही एक बहुत ही दुर्जेय मार्शल तकनीक थी। कम से कम मिहिर की समझ के साथ इस कदम को शिखर स्तर तक प्रशिक्षित करना spirit bristles nine yang divine art के नाइन सन्स बर्निंग हेवन की तुलना में बिल्कुल भी बुरा नहीं था। यदि यह नौवें स्तर को पार करने के पुरस्कारों में से एक था तो अंतिम पुरस्कार क्या था? लॉन्ग टेंग ने स्पष्ट रूप से मिहिर के विचारों का अनुमान लगाया और सिर हिलाते हुए कहा, यह सही है, यह नौवें स्तर को पास करने के पुरस्कारों में से एक है। जहाँ तक इस अंतिम पुरस्कार की बात है, क्या तुम बहुत उज्जवल नहीं हो? आप अनुमान लगा सकते हैं।
पता नहीं इस बूढ़े आदमी का खेलने का मूड कहाँ से आया, वास्तव में मिहिर के साथ अनुमान लगाने का खेल खेलने के लिए। इस बूढ़े व्यक्ति ने मिहिर को भी अचंभित कर दिया और सोचने लगा। एक दर्जन से अधिक साँसें लेने के बाद मिहिर ने अचानक अपना सिर उठाया और अत्यधिक संदेह भरी निगाहों से लॉन्ग टेंग की ओर देखा। सीनियर लॉन्ग, यह नहीं हो सकता। मिहिर को स्वयं अपने निर्णय पर भरोसा करने का साहस नहीं हुआ। वह लगातार यही सोचता रहा कि इन अंतिम तीन स्तरों को कैसे पार किया जाए, इसलिए उसने इस दिशा में सोचा ही नहीं। लेकिन अब लॉन्ग टेंग अस्पष्ट हो रहा था। मिहिर के चिंतन के तहत उसने एक निश्चित संभावना के बारे में सोचा। सिवाय इस तरह की संभावना के स्वयं उन्होंने भी इस पर विश्वास करने का साहस नहीं किया। लेकिन बार बार सोचने पर यही संभावना सबसे अधिक भी थी। लॉन्ग टेंग ने मिहिर की ओर देखा और मुस्कुराते हुए कहा, यह नहीं हो सकता क्या? इसे मेरे सुनने के लिए कहो। मिहिर ने एक गहरी सांस खींची और उत्सुकता से पूछा, विवास्ट हेवन पगोडा। लॉन्ग टेंग ने मिहिर की ओर स्वीकृति भरी दृष्टि से देखा और मुस्कुराते हुए कहा, आपने इसका केवल आधा ही सही अनुमान लगाया है। इस नौवें स्तर का सच्चा इनाम विशाल स्वर्ग स्टेल है। विशाल स्वर्ग स्टेल, मिहिर ने आश्चर्य से कहा। मिहिर के विचार में विशाल स्वर्ग स्टेल विशाल स्वर्ग पगोडा का एक हिस्सा मात्र था। अधिक से अधिक यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटक था। वास्ट हेवन स्टेल में मार्शल कलाकारों को उनकी अवधारणाओं को बढ़ाने में सहायता करने का प्रभाव केवल यही था कि वास्ट हेवन पैगोडा ने इसे यह क्षमता प्रदान की थी। यह सही है। सभी लोग सोचते हैं कि विशाल स्वर्ग पगोडा एक गहन और रहस्यमय वस्तु है, लेकिन यह नहीं जानते कि इस विशाल स्वर्ग पगोडा का असली केंद्र विशाल स्वर्ग स्टेल है, न कि यह पगोडा। यह विशाल स्वर्ग पगोडा वास्तव में विशाल स्वर्ग स्तंभ को छुपाने के लिए ही बनाया गया था। लॉन्ग टेंग ने ऐसे शब्द कहे जिससे मिहिर को बहुत आश्चर्य हुआ। मिहिर की समझ में विशाल स्वर्ग स्टेल विशाल स्वर्ग पगोडा का एक हिस्सा मात्र था। विशाल स्वर्ग स्टेल के सभी प्रभाव विशाल स्वर्ग पैगोडा द्वारा प्रदान किए गए थे। लेकिन लॉन्ग टेंग का अर्थ सुनकर क्या ऐसा हो सकता है कि यह ऐसा नहीं था? मिहिर की शंकित निगाहों को देखकर लॉन्ग टेंग ने शांति से कहा, फिर मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ। मिहिर ने झट से कहा, प्रार्थना बताओ। कोई यह अनुमान लगाए बिना भी जान सकता है कि यह कहानी विशाल स्वर्ग पगोडा और विशाल स्वर्ग स्टेल की उत्पत्ति से संबंधित थी। मिहिर की ज्ञान चाहने वाली उपस्थिति को देखकर लॉन्ग टेंग ने संतोषपूर्वक अपना सिर हिलाया और अथक रूप से बात करना शुरू कर दिया। कहानी पचास हजार साल पहले की है और उस कहानी का मुख्य पात्र इसी तरह एंडलेस वर्ल्ड में दिखाई दिया। उस युवक का नाम फैंग तियान था। एक दुर्घटना में उसे चट्टान का एक टुकड़ा प्राप्त हुआ। तब से उसने तेजी से आकाश में उड़ान भरना शुरू कर दिया और बहुत जल्दी इस छोटी सी दुनिया का राजा बन गया। दैवीय क्षेत्र में चढ़ने के बाद फैंग तियान अभी भी तेज कदमों और अपने होठों पर गाने के साथ आगे बढ़ रहा था और बहुत तेजी से दैवीय क्षेत्र में एक शिखर शक्ति बन गया। उस समय दैवीय क्षेत्र में एक स्वर्ग विरोधी खजाना प्रकट हुआ। इसका नाम विशाल स्वर्ग पगोडा था। फैंग तियान ने दिव्य क्षेत्र में निर्बाध रूप से घूमने के लिए इस खजाने पर भरोसा किया, किसी के द्वारा अपराजय।
फिर भी एक बिजली घर का उदय रक्त और वध के साथ होना ही था। इस प्रक्रिया के दौरान फैंग तियान ने कई कारणों से उत्पन्न एक दुर्घटना में मौत के कगार पर गंभीर रूप से घायल एज्योर ड्रैगन को बचाया। तब से एक अजगर और एक इंसान ने पूरे दिव्य क्षेत्र को उथल पुथल में डाल दिया। अंत में फैंग तियान ने उस समय एक अत्यंत शक्तिशाली पैशाचिक पथ गुट को उकसाया और इस गुट के सबसे शक्तिशाली व्यक्ति को हेवनली फेंड गॉड के नाम से जाना जाता था। पचास हजार साल पहले फैंग तियान और स्वर्गीय फेंड गॉड के बीच एक महान सर्वोपरि युद्ध हुआ था। ऐसा कहा जा सकता है कि उस युद्ध ने स्वर्ग और पृथ्वी को आश्चर्यचकित कर दिया और देवताओं और भूतों को रुला दिया, जिससे संपूर्ण दैवीय क्षेत्र में हाहाकार मच गया। सिवाय इसके कि दोनों पक्षों की लड़ाई दोनों पक्षों को भारी नुकसान के साथ समाप्त हुई। स्वर्गीय फेंड गॉड भारी चोटों के साथ भाग गया, उसका ठिकाना अज्ञात था, जबकि फैंग तियान गंभीर चोटों के साथ तब से दिव्य क्षेत्र से गायब हो गया। फिर चालीस हजार साल बाद अंतिम दुनिया में स्वर्ग को चुनौती देने वाला विरासत स्थान प्रकट हुआ। वह विशाल स्वर्ग विरासत थी। तब से विशाल स्वर्ग पैगोडा की अंतिम विरासत प्राप्त करने की आशा में अनगिनत प्रतिभाएं विशाल स्वर्ग विरासत में प्रवेश करने के लिए एक दूसरे के ऊपर गिर गईं। बात सिर्फ इतनी थी कि इस छोटी सी दुनिया में तथाकथित प्रतिभाशाली लोग विशाल हेवन पैगोडा के मालिक द्वारा निर्धारित नौ स्तरीय बाधाओं को पूरा करने में असमर्थ थे। आज तक मिहिर की उपस्थिति ने आखिरकार यह कार्य पूरा कर लिया जिसे पहले किसी ने भी पूरा नहीं किया था, अंतिम विरासत प्राप्त करना। यह कहानी पचास हजार साल से आज तक चली आ रही है। लॉन्ग टेंग ने इसे बहुत संक्षेप में कहा, लेकिन जब मिहिर ने सुना तो उसे यह बिल्कुल भी संक्षिप्त नहीं लगा। मिहिर का ज्ञान और अनुभव इससे कोसों दूर था, इसलिए वह पूरी तरह से समझ सकता था कि सामग्री पर लॉन्ग टेंग का रेखाचित्र कितना आत्माविभोर करने वाला था। फिर सीनियर फैंग तियान व मिहिर ने पूछताछ की। लॉन्ग टेंग ने अपना सिर हिलाया और कहा, उस व्यक्ति ने विशाल स्वर्ग स्टेल को यहाँ फेंक दिया और उसका ठिकाना अज्ञात हो गया। और उस युद्ध के दौरान मैं भी एक घातक जहर से पीड़ित हो गया था, इसीलिए मेरी यह हालत हो गई। यदि मैं इस विशाल स्वर्ग पगोडा के अंदर न छिपा होता तो मैं बहुत पहले ही एक मुरझाया हुआ कंकाल बन गया होता। मिहिर ने हल्का सा सिर हिलाया। ऐसा लगता है कि पचास हजार वर्ष पहले का वह महान युद्ध सचमुच असामान्य रूप से क्रूर था। यहां तक कि इस स्तर का विशेषज्ञ लॉन्ग टेंग भी इस दयनीय स्थिति में पहुंच गया। फिर सीनियर फैंग तियान, क्या वह एक देवता क्षेत्र का पावर हाउस था? मिहिर ने उसके पूछने पर कुछ हलचल दिखाई। ओह, देवता क्षेत्र तक पहुंचना इतना आसान कैसे हो सकता है? स्वर्ग के इस विस्तार के तहत यह पहले से ही देवता क्षेत्र की शक्तियों को फिर से जन्म देने में असमर्थ है। लॉन्ग टेंग ने आह भरते हुए कहा। मिहिर की अभिव्यक्ति बदल गई और उसने पूछा, क्या मैं सीनियर से पूछ सकता हूं कि ऐसा क्यों है? लॉन्ग टेंग ने अपना सिर हिलाया और कहा, दिव्य क्षेत्र की शक्तियां रातों रात दिव्य क्षेत्र से गायब हो गईं। तब से केवल दिव्य क्षेत्र की किंवदंतियां ही पीछे रह गईं। कारण के बारे में बात करने के लिए शायद केवल वे ही इसे जानते हैं, है ना? ये जवाब सुनकर मिहिर भी काफी निराश हो गए। देवलोक उनके जीवन की आकांक्षा थी। बमुश्किल उम्मीद की एक किरण नजर आई और वह फिर टूट गई। लेकिन वह अभी भी निरर्थक था क्योंकि उसने कहा था, यह विशाल स्वर्ग स्टेल दिव्य राजा मानको से अधिक होना चाहिए, है ना? इसके अलावा उस विशाल स्वर्ग स्टेल की पृष्ठभूमि असाधारण है। क्या ऐसा हो सकता है कि ऐसा अस्तित्व अभी भी देवता क्षेत्र के स्तर तक नहीं पहुंच सका है? लॉन्ग टेंग ने अपना सिर हिलाया और कहा, पहुंच नहीं सकता। देवता क्षेत्र आपकी कल्पना से कहीं अधिक शक्तिशाली है।
फैंग तियान ने सोचा कि वह पहले ही देवता क्षेत्र में पहुँच चुका है। लेकिन बाद में उन्हें पता चला कि मामला बिल्कुल भी ऐसा नहीं था। मिहिर की अभिव्यक्ति बदल गई और अचानक उसे वे शब्द याद आ गए जो पिताजी झेंगयांग ने अपनी मृत्युशैया पर उससे कहे थे। क्योंकि जब वह जीवित थे तभी उन्होंने मेडिसिन गॉड्स सोल कैनन प्राप्त कर लिया था। उनकी दिव्य आत्मा एक बहुत ही गूढ़ सीमा तक पहुँच गई थी। क्या ऐसा हो सकता है कि मार्शल कलाकारों की खेती के लिए दिव्य राजा के ऊपर अभी भी और भी मज़बूत क्षेत्र थे? मिहिर जितना अधिक सोचता, वह उतना ही चकित होता जाता और महसूस करता कि वह इस दुनिया को देखने में कम से कम सक्षम है। लॉन्ग टेंग ने मिहिर की दुविधा भरी दृष्टि देखी और मुस्कुराते हुए कहा, इस तरह की बात पर भ्रमित होने की ज़रूरत नहीं है। अभी आपके पास केवल समुद्री परिवर्तन क्षेत्र की ताकत है। इस बारे में सोचना थोड़ा दूर की बात है। ज़मीन से जुड़े रहना अब भी बेहतर है। मिहिर स्तब्ध रह गया और न चाहते हुए भी हंसा और बोला, सीनियर ने जो कहा वह सही है। मिहिर उतावला था। सीनियर लॉन्ग, क्या आपका पहले का आशय यह हो सकता है कि अब से यह विशाल स्वर्ग स्टेल मेरा होगा? यह सही है। लॉन्ग टेंग ने अपना हाथ बढ़ाया और इशारा किया। विशाल स्वर्ग स्तंभ मिहिर के सामने प्रकट हुआ। उस आदमी के जाने से पहले उसने पहले ही अपना ब्रांड हटा दिया था। आपको केवल इस पर अपना रक्त सार टपकाना है और आप इसे एक मालिक को स्वीकार करने के लिए परिष्कृत कर सकते हैं। लॉन्ग टेंग ने कहा। मिहिर स्तब्ध होकर बोला, इतना आसान। एन, यह इतना आसान है। तार्किक रूप से कहें तो ऐसे स्वर्ग विरोधी खजाने को परिष्कृत करना बहुत कठिन होना चाहिए। लेकिन यह बस इतना आसान है। जब आप विशाल स्वर्ग स्टेल को समझ लेते हैं तो आप विशाल स्वर्ग पगोड़ा को नियंत्रित कर सकते हैं। लेकिन अपने वर्तमान दायरे के साथ आप इसकी शक्ति का बिल्कुल भी उपयोग नहीं कर सकते, लॉन्ग टेंग ने कहा। अरे, कोई बात नहीं, बात करने से पहले इकट्ठा करो। मिहिर विनम्र भी नहीं था। उन्होंने विशाल स्वर्ग स्टेल पर रक्त सार की एक बूंद टपका दी। विशाल स्वर्ग स्तंभ तुरंत तेज रोशनी की किरणों से जगमगा उठा। ठीक इसी क्षण मिहिर को लगा कि उसने विशाल स्वर्ग स्टेल के साथ एक प्रकार का अकथनीय संबंध स्थापित कर लिया है। ज़ाहिर है, वह पहले ही इस विशाल स्वर्ग स्टेल का मालिक बन चुका था। सिवाय इसके कि मिहिर को अचानक पता चला कि भले ही वह वास्ट हेवन स्टेल का मालिक बन गया है, फिर भी उसे इसके बारे में पूरी तरह से जानकारी नहीं है। भले ही आपने अपना खून बहाया हो और अब एक मालिक को स्वीकार कर लिया हो, अपने वर्तमान दायरे के साथ आप विशाल स्वर्ग स्टेल और विशाल स्वर्ग पगोड़ा को तैनात करने में असमर्थ हैं। यदि आप उन्हें ज़बरदस्ती तैनात करते हैं तो आप केवल सूख जाएँगे, लॉन्ग टेंग ने उसे चेतावनी दी। मिहिर ने जब यह सुना तो वह अवाक रह गया। उसने बेबसी से कहा तो क्या यह न मिलने जैसा ही असर नहीं है? लॉन्ग टेंग ने हँसते हुए कहा, बेशक यह अलग है। विशाल स्वर्ग स्टेल के साथ आप किसी भी समय अवधारणाओं को समझने के लिए स्टेल के स्थान के अंदर प्रवेश कर सकते हैं। यह एक ऐसा उपचार है जिसका आनंद कोई नहीं ले सकता। मिहिर की आँखें चमक उठीं। मार्शल कलाकारों को अवधारणाओं को समझने में सहायता करने में सक्षम होने के लिए यह विशाल स्वर्ग स्टेल बिल्कुल स्वर्ग विरोधी खजाना था। यदि वह अपनी इच्छानुसार विशाल स्वर्ग स्टेल पर ध्यान कर सकता है तो मिहिर वास्तव में एक्सप्रेसवे ले रहा होता। मिहिर ने अचानक कुछ सोचा और फिर पूछा, ओह, ठीक है, क्या यह विशाल स्वर्ग पगोड़ा समय के प्रवाह को बदल सकता है? तुम्हें इस बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है।
मेरी उम्र बढ़ने की गति को धीमा करने के लिए फैन तियान ने मेरे भौतिक शरीर के चारों ओर समय के प्रवाह को बदल दिया। जैसे ही आपने नौवां स्तर पार किया, विरासत का स्थान भी पहले ही पूरी तरह से नष्ट हो गया था। अब यह विशाल स्वर्ग विरासत अब कोई विरासत वस्तु नहीं है। यह आपके अंतर्गत आता हूँ। ठीक है, मुझे पता है कि आपके पास अभी भी कई प्रश्न हैं, लेकिन मैं आपको एक एक करके भी उत्तर देने में असमर्थ हूँ। इस बार राउंड क्लियरिंग में मेरी थकावट बहुत ज्यादा है। मैं तुरंत गहरी नींद में सो जाने वाला हूँ। जैसा कि उन्होंने कहा था, लॉन्ग टेंग ने एक सील निकाली जो सीधे मेहर की भौहों के बीच छापी और गायब हो गई। यह coiling dragon heaven distracting palm और ड्रैगन वेव की साधना पद्धति है। अच्छी तरह प्रशिक्षित करें। यदि आप भविष्य में ड्रैगन रेस में भाग ले सकते हैं तो उन्हें एक अच्छा सबक सिखाने में मेरी मदद करें। बात खत्म करते हुए लॉन्ग टेंग सीधे मेहर के ठीक पहले गायब हो गया। मेहर को ज्यादा आश्चर्य नहीं हुआ। उसने बहुत पहले ही देख लिया था कि यह लॉन्ग टेंग केवल एक अवतार था। उनका असली भौतिक शरीर अभी भी इस विशाल स्वर्ग पगोडा के भीतर कुछ जगह पर था। यह लॉन्ग टेंग पचास हजार वर्ष तक जीवित रहने में सक्षम था। संभवतः अधिकांश समय वह सोता रहता था। निःसंदेह इसका निश्चित रूप से फैन तियान के आसपास समय के प्रवाह को बदलने से बहुत कुछ लेना देना था। इस फैन तियान के बारे में बात करते हुए वह वास्तव में दुनिया को हिला देने वाला व्यक्ति था। उसके साधन संभवतः सर्वोत्कृष्ट थे। सिवाय इसके कि दुख की बात है, यह अज्ञात था कि वह इस समय कहाँ था। वह शायद खत्म भी हो चुका था और उसका दांव पहले ही खत्म हो चुका था। यह स्वीकार करना होगा कि यह कुछ ऐसा था जिसने लोगों को विलाप करने पर मजबूर कर दिया। उत्तराधिकारी की तलाश के लिए उन्होंने विशाल स्वर्ग पगोडा और विशाल स्वर्ग स्टेल दोनों को यहीं छोड़ दिया। इस हिसाब से देखें तो अभी उसके जिंदा होने की संभावना शायद पहले से ही बहुत कम थी। अचानक मेहर के हाव भाव बदल गए और वह एक घास के मैदान में आ गया। यह जगह दूसरी दुनिया लग रही थी, यह बाहरी दुनिया से बहुत अलग नहीं था। दोनों हाथ हल्के से सील बनाते हुए लोगों का एक बड़ा समूह उसके सामने आ गया। यंग मास्टर ये युवा मास्टर युआन फी और लुएर दोनों मेहर को देखने के लिए उत्साहित थे। मेहर ने लुएर के सिर पर अपराध बोध से हाथ फेरा और कहा, लुएर, युवा मास्टर को थोड़ा और समय दो। युवा मास्टर आपको जल्द ही एक सामान्य व्यक्ति की तरह बनने में सक्षम होंगे। लेकिन लुएर ने बिना किसी परवाह के कहा, जब तक लुएर यंग मास्टर के साथ चल सकता है, लुएर को कोई आपत्ति नहीं है। एह, यह जगह कहाँ है? बहुत सुंदर। उस स्थानिक आत्मा कलाकृति के अंदर से कहीं बेहतर। मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, क्या तुम्हें यह पसंद है? लुएर ने आज्ञाकारी और उत्साह से अपना सिर हिलाया, हाँ। उहू, तो फिर आप और युआन फी वे सभी अब से यहीं रहेंगे। यह एक खजाना है जिसे युवा मास्टर ने हाल ही में हासिल किया है। यह जगह लोगों के न होने के अलावा बाहरी दुनिया से पहले से ही अलग नहीं है, मिहिर ने हंसते हुए कहा। आह, वास्तव में? तो यह सचमुच बहुत बढ़िया है, लुएर ने उत्साह से कहा। मिहिर मुस्कुराया। उसकी नजर अचानक सफेद रोशनी पर टिकी और वह आश्चर्यचकित हुए बिना नहीं रह सका। किसी भी परिस्थिति से न हिलने वाला यह छोटा सा साथी न जाने कब फिर से सो गया। लेकिन मिहिर को यह जानकर आश्चर्य हुआ कि व्हाइट लाइट वास्तव में टियर चार तक पहले ही पहुंच चुकी थी, भगवान जाने कब। युवा मास्टर ये, जब से व्हाइट लाइट ने उस बाघ की हड्डी को परिष्कृत किया है, वह पूरे समय गहरी नींद में रहता है। वह दूसरे दिन पहले ही टियर चार में पहुंच गया है और ऐसा लगता है कि वह जल्द ही मध्यचरण टियर चार में भी पहुंचने वाला है।
मध्यचरण टियर चार मूल रूप से पहले से ही अंतिम चरण के समुद्री परिवर्तन के बराबर था। मिहिर अंतिम चरण के समुद्री परिवर्तन में तभी सफल हुआ जब उसने विशाल स्वर्ग पैगोडा की विरासत प्राप्त की। यह सोचने के लिए कि इस छोटे आदमी ने फिर से तोड़ने के लिए इस तरह की विधि का इस्तेमाल किया। वास्तव में दूसरों से ईर्ष्या करने वाले इस छोटे से व्यक्ति को मौत के घाट उतार दिया गया। ऐसा लगता है कि बाघ की हड्डी व्हाइट लाइट के लिए बहुत फायदेमंद थी। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि वह तब इतना उत्तेजित था। तो बस उसे यहाँ से गुजरने दो। मुझे एकांतवास में प्रवेश के लिए कई दिनों तक यहीं रुकना भी है। यदि आप लोगों के पास कोई मामला है तो बस शून्य का सामना करें और मुझे कॉल करें, मिहिर ने कहा। मिहिर काफी दिनों से नौवें स्तर में प्रवेश कर चुका है। अब तक कोई गतिविधि क्यों नहीं हुई? कुछ तो नहीं हुआ होगा ना, गो ताओकुन ने कहा। तुम पागल हो। मिहिर एक महान भाग्य वाला व्यक्ति है। चूंकि वह पहले ही नौवें स्तर तक पहुंच चुका है, समस्या कैसे उत्पन्न हो सकती है? किन यान थूक। हाँ हाँ, यह सच है। क्या मैं यहां चिंतित नहीं हो रहा हूं? आह, यह मिहिर है। वह बाहर है, गो ताओकुन ने अचानक उत्तेजित होकर कहा। हर कोई चौंक गया और जल्दी से बाहर देखने लगा। दरअसल उन्होंने मिहिर को विशाल स्वर्ग पगोडा से बाहर आते देखा। ठीक इसी समय पांचों लोगों ने एक ऐसा दृश्य देखा जो उन्हें इस जीवन में अविस्मरणीय लगा। मूल रूप से बादलों में ऊंचा विशाल स्वर्ग पगोडा वास्तव में नग्न आंखों को दिखाई देने वाली गति से तेजी से सिकुड़ रहा था। देखते ही देखते मिहिर की हथेली में एक विशाल शिवालय एक छोटे और उत्तम शिवालय जैसा बन गया। यह यह यहाँ क्या हुआ? विशाल स्वर्ग पगोडा ऐसा क्यों बन गया? गो ताओकुन ने यह दृश्य देखा और तब तक हैरान रह गया जब तक उसका जबड़ा लगभग गिर नहीं गया। पलक झपकते ही मिहिर उनमें से कुछ से पहले आ गया। क्यूई हाई सदमे से होश में आने वाले पहले व्यक्ति थे और उन्होंने अविश्वास से भरे चेहरे के साथ मिहिर की ओर देखा और कहा, वाई मिहिर, तुम। मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, ओल्ड है, आज से इस अंतहीन दुनिया में विशाल स्वर्ग पगोडा विरासत नहीं होगी। यह मामला अत्यंत महत्वपूर्ण है। आप में से कुछ लोग कृपया इस रहस्य को मेरे लिए गुप्त रखने में मदद करें। हालांकि मिहिर ने इसे परामर्शात्मक लहजे में कहा, लेकिन उसके शरीर से निकलने वाली शक्तिशाली आभा ने अन्य चार लोगों के भावों को कड़ा कर दिया। मिहिर जो आभा उत्सर्जित कर रहा था, उसने उनमें प्रतिरोध की भावना पैदा करने में असमर्थ बना दिया। ये कुछ लोग स्वर्ग के गौरवान्वित बच्चे थे। एक ही पीढ़ी के लोगों में ऐसे लोग कैसे हो सकते हैं जो उनमें इस प्रकार की भावना उत्पन्न कर सकें? उसे फिर से देखने पर मिहिर वास्तव में पहले से ही आठवें स्तर के समुद्री परिवर्तन क्षेत्र में था। यह सदमा किसी भी तरह से मामूली नहीं था। यदि यह एक सामान्य आठवें स्तर का समुद्री परिवर्तन होता तो यह उनकी दृष्टि में बिल्कुल भी प्रवेश नहीं करता। लेकिन इन कुछ लोगों को इस बात की गहराई से जानकारी थी कि मिहिर का आठवें स्तर के समुद्री परिवर्तन में प्रवेश करना क्या दर्शाता है। निश्चिंत रहें, हम इसे खुलकर नहीं कहेंगे, चारों लोगों ने एक स्वर में कहा। क्यूई हाई ने आवाज लगाई और कहा, आराम करो।
वे चारों इसे खुलकर नहीं कहेंगे। मिहिर ने सिर हिलाया और कहा, अगर यह मामला लीक हो गया तो मैं हिसाब बराबर करने के लिए तुम लोगों को ढूंढ लूंगा। इसके अलावा विशाल स्वर्ग पगोड़ा जमीन से अलग हो गया और अपने आप उड़ गया। समझ गया? चारों लोगों ने सिर हिलाया और कहा, समझ गया। मिहिर की शक्ति दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। एक पूर्व संप्रभु की उसकी प्रभावशाली गति भी धीरे धीरे सामने आने लगी, जिससे लोगों को समर्पण करना पड़ा। दरअसल इन कुछ लोगों के निर्देशों के संबंध में वह सिर्फ आकस्मिकताओं के लिए प्रावधान कर रहा था, इस डर से कि उनकी जीभ लड़खड़ा जाएगी। दस साल बाद जब विशाल स्वर्ग रहस्यवादी क्षेत्र वास्तव में एक बार फिर से खुला तो मिहिर शायद लंबे समय तक अंतहीन दुनिया में नहीं रहेगा। तब तक बढ़ती बाढ़ की परवाह किसे है? मिहिर ने सिर हिलाया और अब उन चारों की परवाह नहीं की। चारों ओर देखते हुए उसने क्यूई हाई से पूछा, ओल्ड हाई, इसमें क्या है? क्यूई हाई ने संक्षेप में स्थिति का वर्णन किया, जिसे सुनकर मिहिर की भौहें थोड़ी सिकुड़ गईं। मुझे पहले से ही संदेह था कि झाओ तियानियन के इरादे अशुद्ध हैं। अब इसे देखते हुए फियर्स गेल वर्ल्ड मार्शल कलाकारों के कल्याण के लिए जो भी हो, यह बिल्कुल बकवास है। मिहिर को इस घटना में शहरों के नरसंहार से किसी साजिश की गहरी बू आ रही थी। एन, मुझे भी ऐसा लगता है। यह बस है, हमें कोई अंदाजा नहीं है कि फियर्स गेल वर्ल्ड ऐसा किस लिए कर रहा है, क्यूई हाई ने कहा। उसको भूल जाओ। एक दिन लोमड़ी की पूंछ उजागर होगी, मिहिर ने तिरस्कारपूर्वक कहा। क्यूई हाई ने सिर हिलाया और कहा, अब हम केवल इंतजार कर सकते हैं और देख सकते हैं। मिहिर, इस विशाल स्वर्ग पगोड़ा में क्या है? मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, मैंने नौवां स्तर पास कर लिया है और इस विशाल स्वर्ग पगोड़ा का अंतिम पुरस्कार विशाल स्वर्ग पगोड़ा ही है। मिहिर ने संक्षेप में राउंड क्लियर करने की प्रक्रिया के बारे में बताया, लेकिन बीच में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी छोड़ दी। लेकिन फिर भी जब क्यूई हाई सहित पांच लोगों ने भी सुना तो उनके दिल उत्साह से कांपने लगे, खासकर वो चार युवा। जब उन्होंने मिहिर की ओर देखा तो उनकी निगाहें प्रशंसा से भर गईं। मिहिर की उम्र उनसे काफी कम थी, लेकिन उन्होंने जो उपलब्धियां हासिल की उससे लोग उनके प्रति आदर दिखाने लगे। विशाल स्वर्ग पगोड़ा हजारों वर्षों से खड़ा है। यह सोचने के लिए कि यह वास्तव में एक नए मास्टर का चयन करने के लिए था। बात सिर्फ इतनी है कि अगर कोई जान भी ले तो शायद कोई इसे पूरा भी नहीं कर सकता। मिहिर, जैसा कि कहा जाता है, जितनी अधिक शक्ति उतनी अधिक जिम्मेदारी। हमारी अंतहीन दुनिया की सारी आशा आप पर है, क्यूई हाई ने गंभीरता से कहा। मिहिर ने शांत भाव से कहा, ओल्ड है, निश्चिंत रहो। झाओ तियानियन और मेरे बीच अंततः एक दिन लड़ाई होगी। इसके अलावा मेरा परिवार और दोस्त सभी अंतहीन दुनिया में हैं। उन्हें निष्क्रिय रूप से अपने विनाश की तलाश करते देखना स्वाभाविक रूप से असंभव है। मिहिर की बातें सुनकर क्यूई हाई अंदर ही अंदर डर रही थी। भयंकर आंधी विश्व यात्रा के दौरान मिहिर को ऐसा क्या अनुभव हुआ जिसने वास्तव में उस असीम दायरे के पावर हाउस के साथ इतनी बड़ी शिकायत को जन्म दिया। लेकिन अगर मिहिर का पहले फियर्स गेल वर्ल्ड के रियल मॉड के साथ संघर्ष हुआ था तो वह कैसे बच गया? यह मिहिर सचमुच पहेलियों से भरा हुआ था, लेकिन क्यूई हाई के लिए यह पर्याप्त था। मिहिर, मैंने उन चारों को पीछे रखने का निर्णय लेने की स्वतंत्रता ली। यदि आप उन्हें पसंद करते हैं तो उन्हें अपने अनुयायी बने रहने दें। यदि आप उन पर विश्वास नहीं करते हैं तो मैं उन्हें अभी भेज दूंगा, क्यूई हाई ने कहा। मिहिर को थोड़ा आश्चर्य हुआ और उसने कहा, उनमें से कुछ मेरे अनुयायी होंगे। यह उचित नहीं है, ठीक है।
ये कुछ लोग अत्यंत घृणित चरित्र के थे। अनुयायी बनने के लिए उन्हें अपने पास रखकर उन्हें इसका आनंद लेने का सौभाग्य नहीं मिला। इसमें कुछ भी अनुचित नहीं है। विशाल स्वर्ग पगोडा में आपके प्रदर्शन को देखकर वे बहुत पहले ही अपनी स्थिति ठीक कर चुके थे। यदि भविष्य में उनके मन में आपके प्रति कोई अनादर है तो आप उन्हें किसी भी समय गायब कर सकते हैं। क्यूई हाई ने इसे बहुत सख्ती से कहा, लेकिन उसकी नज़र चार लोगों की ओर थी। चारों लोग मतलब समझ गए और झट से बोले, हम चारों महामहिम का अनुसरण करते हुए भगवान मिहिर का साथ देने को तैयार हैं। मिहिर ने एक नज़र चारों पर डाली, लेकिन तुरंत सहमत नहीं हुआ। जब क्यूई हाई ने स्थिति देखी तो उसने तुरंत कहा, मिहिर, मेरे इरादे, मुझे विश्वास है कि तुम भी बहुत स्पष्ट हो। क्षेत्र का मार्ग जल्द ही पूरी तरह से जुड़ने वाला है। दोनों दुनियाओं के बीच युद्ध बहुत लंबे समय तक चल सकता है। ये चारों अनंत विश्व के समाज के भविष्य के स्तंभ हैं। मैं उन्हें अनुभव करने और मज़बूत बनाने के लिए आपके पास रखना चाहता हूँ। मिहिर ने एक पल के लिए सोचा और सिर हिलाते हुए कहा, फिर ठीक है। चूँकि ओल्ड हाई ने इसे इस हद तक कहा है, अगर मैं असहमत भी हो जाऊँ तो यह बहुत अनुचित होगा। लेकिन मैं सबसे पहले गंदी बातें कहूँगा, मेरे बाद आपको मेरी हर बात सुननी होगी। यदि कोई एक युवा मास्टर के नखरे दिखाना चाहता है तो मैं विनम्र नहीं रहूँगा। चारों लोगों ने सुना तो बहुत प्रसन्न हुए और बोले हाँ प्रभु मिहिर। वो फैन सिटी अभी एंडलेस अलायंस का मुख्यालय था। विशाल स्वर्ग पगोडा से लौटने के बाद विभिन्न संप्रदायों के नेता यहाँ एकत्र हुए और संपूर्ण एंडलेस अलायंस मार्शल कलाकारों का आयोजन किया। और अभी सिटी लॉर्ड मैनर के अंदर पूरी तरह गंदगी थी। क्या आपके ब्लैक फ़िल्म संप्रदाय के सभी सदस्य सुअरों का झुंड हैं? फियर्स गेल वर्ल्ड की संख्या आपकी आधी थी और आप लोग वास्तव में तीन दिनों तक भी टिके नहीं रहे। यहाँ निंदनीय टिप्पणियाँ करना बंद करो। ऐसे बात की मानो आपका स्वर्गीय ईगल संप्रदाय इतना प्रभावशाली है, क्या तुम लोगों ने हमसे एक दिन भी अधिक समय तक जिद नहीं की? एक दिन और डटे रहना भी लगे रहना है। क्या आप जानते हैं कि इस एक दिन के लिए हमारे स्वर्गीय ईगल संप्रदाय के कितने लोग मर गए? आपके ब्लैक फ्लेम संप्रदाय के विपरीत, जैसे ही आपने देखा कि स्थिति खराब है, तुरंत पीछे हट जाते हैं। ओह, कौन तुरंत पीछे हट गया? इस बार की बड़ी लड़ाई में हमारे कई बुज़ुर्ग मारे गए और हमारी क्षति गंभीर हुई। अगर तुम और बकवास कहोगे तो यह बूढ़ा आदमी तुम्हारे साथ खत्म नहीं होगा। दूसरे संप्रदाय के दिग्गज बोलने ही वाले थे कि किन होंगताओ जो लंबे समय से परेशान थे, पहले से ही गुस्से से दहाड़ने लगे, इस बूढ़े आदमी के लिए सभी अपना मुँह बंद कर लें। फियर्स गेल वर्ल्ड की पांच तरफा महान सेना पहले से ही धीरे धीरे क्रिम्सन लाइट सिटी में बंद हो रही है। एक बार क्रिम्सन लाइट सिटी पर कब्जा हो जाने के बाद यह पीछे की ओर ज़मीन का एक समतल हिस्सा होगा। यह हमारे अंथीन गठबंधन के लिए बेहद हानिकारक होगा। तुम लोग वास्तव में अभी भी यहाँ झगड़ा करने के मूड में हो। उसके दहाड़ने से सभी लोग चुप हो गए। अभी भयंकर आंधी की दुनिया शरद ऋतु की हवा के समान थी जो गिरी हुई पत्तियों को बहा ले जा रही थी, पूरे अंथीन विश्व के दक्षिण पूर्वी हिस्से में फैल रही थी।
फिलहाल एक बार जब एंडलेस वर्ल्ड के मार्शल आर्टिस्टों ने फियर्स गेल वर्ल्ड का नाम सुना तो यह कहा जा सकता है कि वे सुनकर डर से कांपने लगे। भयंकर आंधी की दुनिया बाहर की ओर विस्तार करने के लिए उत्सुक नहीं दिख रही थी। लेकिन वे जिस भी क्षेत्र में गए, कसाई का चाकू निश्चित रूप से उठाया गया, जिससे सभी मार्शल कलाकार मारे गए। इसलिए जिन स्थानों से भयंकर आंधी विश्व की महान सेना गुजरी, अंथीन विश्व मार्शल कलाकारों को पूरी तरह से पराजित कर दिया गया। अब बड़ी संख्या में दक्षिण पूर्वी क्षेत्र के मार्शल कलाकार क्रिम्सन लाइट सिटी में भाग गए। और यह क्रिम्सन लाइट सिटी एक अत्यंत महत्वपूर्ण रणनीतिक मार्ग था। एक बार जब इस पर भयंकर आंधी की दुनिया का कब्जा हो गया तो अंथीन दुनिया बहुत निष्क्रिय हो जाएगी। गठबंधन के प्रमुख निंग यिक्सियन शीर्ष पर बैठे थे, उनकी भौहें तनी हुई थीं जैसे कि उन्होंने उन कुछ लोगों की बहस नहीं सुनी हो। यह भी पता नहीं चला कि वह क्या सोच रहा था। इस समय लोगों के समूह को शांत होते देख निंग यिक्सियन ने अंततः धीरे से कहा, मैं क्रिम्सन लाइट सिटी के महत्व के बारे में अधिक बात नहीं करूंगा। क्रिम्सन लाइट सिटी के सिटी लॉर्ड सुहू ने पहले ही गठबंधन को सहायता के लिए एक आपातकालीन अनुरोध भेजा है ताकि गठबंधन को सुदृढ़ करने के लिए लोगों को आगे भेजने का अनुरोध किया जा सके। मुझे आश्चर्य है कि क्या कोई ऐसा है जिसकी आप सभी अनुशंसा कर सकें। बूढ़े पूर्वजों के समूह ने एक दूसरे पर नजरें डाली, उनके चेहरे पर झिझक दिखाई दे रही थी, लेकिन कोई आवाज उठाने को तैयार नहीं था। अभी तो आपसी शत्रुता धीरे धीरे पूरे जोरों पर विकसित हो चुकी थी, लेकिन दोनों पक्षों ने अभी भी संयम का अंतिम निशान बरकरार रखा है। दोनों पार्टियों के divine traversing realm power house अभी तक लड़ाई में शामिल नहीं हुए थे। एक बार जब डिवाइन ट्रैवर्सिंग रियलम के विशेषज्ञों ने लड़ाई में भाग लिया तो यह संकेत देगा कि युद्ध समग्र रूप से बढ़ेगा। दोनों पक्षों का शून्यकाल भी दूर नहीं होगा। इन कई पुराने पूर्वजों ने भयंकर आंधी की दुनिया से मुकाबला करने के लिए पहले ही काफी ताकत भेज दी थी, लेकिन सभी अग्रिम युद्ध क्षेत्रों में करारी हार हुई। इससे वे अपनी ताकत को और भी अधिक महत्व देने लगे और लोगों को अग्रिम पंक्ति में भेजने को तैयार नहीं हुए। हम हमारे तीन संप्रदायों ने पहले ही दक्षिण पूर्वी चार शहरों में कुलीन सेनाएं भेज दी हैं। हम कुछ पुराने साथियों ने तो कुछ कहा तक नहीं, और आप में से हर कोई डरा हुआ है। यह देखते हुए कि ये लोग इस समय भी ताकत बचाना चाहते थे, बर्फीली ठंडी जिंगजुआन अंतः हैंडल से उड़ गई। अन्य संप्रदायों के पुराने पूर्वज ठंड के मौसम में सिकाड़ा की तरह चुप थे। किसी को आवाज उठाने की हिम्मत नहीं हुई। जिंग जुआन सामान्य परिस्थितियों में नहीं बोलेगा, लेकिन एक बार जब वह बोली तो वह बोझ काफी भारी था। हालांकि गठबंधन स्थापित हो गया था, फिर भी अंथीन दुनिया के इन कुछ संप्रदायों के पास अंत में संरक्षित करने के लिए अपने स्वयं के हित और विरासतें थीं। वे अपने ही लोगों को मौत के मुंह में जाने देना कैसे सहन कर सकते थे? निंग यिक्सियन ने सभी पर नजर डाली और उदासीनता से कहा, सभी ठीक से नहीं बोल रहे हैं, फिर मैं नाम बताऊंगा। अचानक पूरे सभा भवन का माहौल तनावपूर्ण हो गया। निंग यिक्सियन की नजर एक एक करके सभी के चेहरों पर पड़ी। जैसे जैसे यह प्रत्येक व्यक्ति के पास जाता, उनकी सांसें घबराने लगती। निंग यिक्सियन ने अंततः उस ब्लैक फ्लेम संप्रदाय के पुराने पूर्वज पर अपनी नजरें जमा दी जिन्होंने पहले बात की थी। उस व्यक्ति को तुरंत अपनी खोपड़ी में झुनझुनी महसूस हुई। यह क्रिम्सन लाइट सिटी एक गर्म आलू था। यह वस्तुतः एक ऐसा मिशन था जिसके वापस लौटने की संभावना बहुत कम थी। अपने ब्लैक फ्लेम संप्रदाय के लोगों को भेजने के बाद भी वे वापस कैसे लौट सकते हैं?
जैसे ही ब्लैक फ्लेम संप्रदाय के पुराने पूर्वज को कड़वाहट का आभास हुआ, अचानक एक नौकर ने आकर संदेश भेजा, एलायंस प्रमुख लॉर्ड मिहिर पहले ही लौट आए हैं। वह इस वक्त हॉल के बाहर हैं। निंग यिक्सियन तुरंत उठ खड़ा हुआ और बोला, जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी से उसे अंदर बुलाओ। ब्लैक फ्लेम संप्रदाय के पुराने पूर्वज ने निंग यिक्सियन की अभिव्यक्ति देखकर ही राहत की लंबी सांस ली। कुछ भी हो, फिलहाल यह दौर बीत चुका माना जा रहा है। जल्द ही मिहिर उन चारों को लियू होंग लेकर आया और धीरे धीरे असेंबली हॉल में प्रवेश किया। निंग यिक्सियन की नजर मिहिर पर टिकी हुई थी, उसकी नजर आश्चर्य प्रकट कर रही थी। गठबंधन प्रमुख, क्या आप सब ठीक हैं? मिहिर ने कहा। निंग यिक्सियन वापस होश में आ गया। उसने मिहिर की बाह पकड़कर प्रसन्न होकर कहा, छोटे भाई मिहिर, तुम्हारी यह सुधार गति बहुत अतिशयोक्तिपूर्ण है। विशाल स्वर्ग पगोडा में प्रवेश करने से पहले आप केवल दूसरे स्तर के समुद्री परिवर्तन थे। एक महीने का समय भी नहीं बीता है और आप वास्तव में आठवें स्तर के समुद्री परिवर्तन को पार कर चुके हैं। सचमुच बड़े भाई को मुझे एक झटका दे रहा हूं। मिहिर की वापसी से हॉल में मूल रूप से तनावपूर्ण माहौल पूरी तरह से टूट गया, जिससे वे सभी काफी हद तक ढीले हो गए। फिर भी केवल इस समय जब उन्होंने निंग यिक्सियन को ऐसा कहते हुए सुना तो क्या हर कोई अचानक चौंक कर जाग गया। शुरू से अंत तक एक महीने से भी कम समय में एक बार परीक्षण में भाग लेना और वास्तव में एक ही बार में छह सीमाओं को तोड़ना, यह भी अतिशयोक्ति थी। लेकिन मिहिर ने लापरवाही से कहा, ओह, विशाल स्वर्ग पगोडा में कुछ भाग्यशाली अवसर प्राप्त हुए, इसीलिए मुझे कुछ सफलताएं मिली। निंग यिक्सियन की अभिव्यक्ति घबराहट भरी हो गई जब उसने पूछा, आखिर में छोटा भाई ये किस स्तर पर पहुंच गया? उसके पूछने पर सभी के कान खड़े हो गए। वे सभी बहुत उत्सुक थे कि आखिर मिहिर किस स्तर तक पहुंचा। मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, आठवां स्तर। ठंडी सांसों में खींचने की आवाज तुरंत असेंबली हॉल के अंदर सुनाई दी। यह यह कोई मजाक नहीं है, है ना? आठवां स्तर। इन दस हजार वर्षों में केवल एक ही व्यक्ति आठवें स्तर तक पहुंच पाया। क्या इसका मतलब यह नहीं है कि मिहिर दस हजार वर्षों में नंबर एक प्रतिभा के बराबर है? हे भगवान, यह भी बहुत अकल्पनीय है। क्या तुम लोग सोचते हो कि वह शेखी बघार रहा है? सातवां स्तर पहले से ही बहुत स्वर्ग विरोधी है। आठवां स्तर, अपना सिर बढ़ाओ। मिहिर के बाहर आने से पहले उसने लगातार दो परफेक्ट कंप्लीशन किए थे। आठवें स्तर तक पहुंचना श्रेय के बाद प्रसिद्धि है, है ना? इसके अलावा ओल्ड हाई और उन चार महान प्रतिभाओं की उपस्थिति में इस प्रकार का झूठ तुरंत उजागर हो जाएगा, ठीक है। उन्हें कैसे पता चला कि मिहिर घमंड नहीं कर रहा था बल्कि बहुत संकोची था? यह सुनकर निंग यिक्सियन ने उत्साह में कहा, छोटा भाई ये वास्तव में प्रतिभाओं में एक प्रतिभाशाली है। वास्तव में कई हजार साल पहले ग्रैंड यान ट्रू लॉर्ड से भी अधिक प्रतिभा रखने के लिए बधाई हो छोटे भाई। छोटे भाई की प्रतिभा के साथ दैवीय क्षेत्र में चढ़ना बहुत करीब होगा। मिहिर मुस्कुराया और बोला, चावल तो कौरकुंट भर कर खाना है। मैं अभी केवल समुद्री परिवर्तन क्षेत्र हूं। आरोहण से पहले अभी भी बहुत लंबा रास्ता तय करना है। इन शब्दों को सुनकर निंग यिक्सियन के दिल में मिहिर के प्रति मूल्यांकन काफी बढ़ गया। गो ताओकुन की तुलना में वे सभी, हालांकि मिहिर युवा थे, वह कहीं अधिक शांतचित्त थे। ओह ठीक है, कुछ ऐसा है जो मैं हर किसी को बताना चाहता हूँ। सभी को मानसिक रूप से तैयार रहना होगा। विशाल स्वर्ग शिवालय पहले ही जा चुका है।